बोलो श्री Prannath प्यारे की, बोलो श्री Satguru महाराज की। श्री महामति कहे ब्रह्म सृष्टि को, माया में खेल की कही। अब आगे की कहूँ ए जो बीतक भई, ए जो बीतक भई। तीन सृष्ट कही Veda ने, तीनों कही फिर कान। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, प्राणाधार आत्म संबंधी सुंदर साथ जी। कल की चर्चा में हमने सुना कि किस तरह से नौ वर्ष की जुदाई के बाद में मिहिर राज्य और श्री देवचंद्र जी का पुनः मिलाप हुआ। बाईस दिन तक साथ में रहने के बाद कैसे श्री देवचंद्र जी का अंतर्धान हुआ, उसके पश्चात कैसे बिहारी जी को गादी पर बैठाया गया, किस तरह से मिहिर राज जी के मन में सुंदर साथ की सेवा की भावना आई और उस सेवा की इच्छा के चलते जो तैयारी कर रहे थे तो उन्हें नज़रबंद में भी जाना पड़ा, जिसको हबसे का जेल लिखा है। उसके बाद वाणी का अवतरण कैसे हुआ, कैसे जूनागढ़ में तेज कुंवर जी के साथ उनका विवाह हुआ, कैसे हरजी व्यास जी की जागनी हुई, फिर कैसे अहमदाबाद में जाकर के उन्होंने सुंदर साथ की रक्षा के लिए स्वयं कुतुब खान से मिले और मिल कर के संधि की संधि की शर्तें पूरी न हो पाने के कारण किस तरह से उनको कारागार में डाल दिया गया और कैसे वो कांजी भाई जी के बदौलत जाहिरी रूप में बचे और फिर कहा कि माया पूरी दिखाए के नज़र करी तरफ हक। अब पूरी तरह से माया देख ले, अब ऐसी कोई अवस्था ही नहीं आएगी, ऐसी कोई परिस्थिति नहीं आएगी आगे जिससे लगे कि श्री जी साहेब को माया किसी न किसी रूप में परेशान कर रही है। बाधाएं बहुत सी आएंगी, लेकिन अब ऐसी बाधा नहीं जिसमें कि लगे कि माया जीत रही है, ऐसी परिस्थिति अब आगे नहीं आती है। अब आगे अगला जो प्रकरण है, जागनी की लीला शुरू होने जा रही है विशेष रूप से, और उससे पहले तीन सृष्टियों का ब्यौरा अथवा विवरण बताया गया कि तीन सृष्टि कौन कौन सी है।
तो कह रहे हैं कि <clears throat> तीन सृष्टि कही Veda ने। Veda में तीन सृष्टि कहने का मतलब है कि Hindu धर्म ग्रंथों में तीन प्रकार की सृष्टि का वर्णन है, जिसको जीव सृष्टि, ईश्वरीय सृष्टि और ब्रह्म सृष्टि के रूप में हम जानते हैं। तीन प्रकार की सृष्टि है। अब वो तीन प्रकार की सृष्टि कैसे, कि कई बार हम सुंदर साथ तारतम्य ग्रहण तो किए हुए हैं, लेकिन लोग पूछते हैं कि आप तो जीव और आत्मा को अलग अलग बताते हो, तो जीव और आत्मा अलग कैसे है, तो हम कई बार समझा नहीं पाते। तो इस प्रसंग से हम समझ सकते हैं या इस प्रसंग से हम समझा सकते हैं कि गीता में तीन पुरुषों की विवेचना की गई है, क्षर पुरुष, अक्षर पुरुष और उत्तम पुरुष। हम वाणी में उसको हमने क्षर, अक्षर और अक्षरातीत कहा है। गीता में उसको अक्षरातीत को ही उत्तम पुरुष कहा है, पुरुषोत्तम। तो उत्तम पुरुष अक्षरातीत परब्रह्म जो कि सच्चिदानंद है, ये तो सब जानते हैं। गायत्री मंत्र भी उसके सच्चिदानंद स्वरूप की प्रार्थना में है, कहा गया है। तो वो जो सच्चिदानंद परब्रह्म है उसकी सत्ता का जो स्वरूप है, क्योंकि सत, चित और आनंद तीन स्वरूप है ना, उसमें से सत्ता की जो लीला है उस स्वरूप को कहा गया है अक्षर ब्रह्म। और अक्षर ब्रह्म का जो मन है, कल के प्रसंग में भी हमने सुना था कि किस तरह से अक्षर का मन, उसके मन का सांकल्पिक प्रतिबिंब स्वरूप मोह सागर के अंदर अपने आप को पाता है, तो उसे क्षर पुरुष अथवा Adi-Narayan अथवा महाविष्णु कह करके वर्णित किया गया है। इसके विषय में कोई भी सुंदर साथ विस्तार से यदि जानना चाहते हैं तो आपको सत्यांजलि तथा ब्रह्मांड रहस्य, इन दो ग्रंथों का स्वाध्याय करने की आवश्यकता पड़ेगी, तो आपको और अच्छी तरह से बात समझ में आएगी। तो ये तीन पुरुष हो गए, क्षर, अक्षर और अक्षरातीत। इन तीनों पुरुषों से जुड़ी हुई तीन सृष्टि है। अक्षरातीत परब्रह्म के आनंद स्वरूप आह्लादिनी जो शक्ति है उसको कहा जाता है ब्रह्म आत्मा अथवा ब्रह्म सृष्टि। उसके बाद जो अक्षर ब्रह्म है अक्षर ब्रह्म ने इस खेल का अधिक आनंद लेने के लिए स्वयं को ही चौबीस हजार सूरताओं के रूप में बांटा है, अथवा स्वयं ने ही चौबीस हजार सूरताएं धारण की है कि मैं खेल का अधिक आनंद लूं। तो उन चौबीस हजार सूरताओं को कहा गया है ईश्वरीय सृष्टि। और जो क्षर ब्रह्म है अथवा महाविष्णु है अथवा Adi-Narayan है, उनके संकल्प कि मैं एक हूँ बहुत हो जाऊं, जिसको Hindu धर्म ग्रंथों में एको अहम बहुश्याम कह करके वर्णित किया है, और कुरान में उसको कुन्न की पैदाइश कहा गया है। कुन्न का अर्थ होता है हो जा, हो जा मतलब होने का संकल्प जो किया, उस संकल्प से जो सृष्टि पैदा हुई उसको कहा गया है जीव सृष्टि। तो तीन सृष्टि हो गई, जिसको हम जीव, ईश्वरी और ब्रह्म सृष्टि कहते हैं। फिरकान में, कुरान के अंदर उसी को आम, खास और खासुल खास कहा गया है। आम मतलब सामान्य जो जीव सृष्टि है, खास मतलब विशेष ईश्वर सृष्टि के लिए, और उससे भी जो खास है, ईश्वर सृष्टि से भी जो ऊपर है वह है ब्रह्म सृष्टि। इसी तरह से साधुओं की वाणी में भी तीन प्रकार की सृष्टियों का वर्णन है। अब उसमें क्या कहा है, कुछ साधु की वाणी में, संत वाणी में बगुला, हंस और परमहंस कह करके वर्णित किया है, और कुछ संतों की वाणी में उसे जीव, हंस और परमहंस कह करके वर्णित किया है। जीव अथवा जो बगुला है, देखने में बगुला भी सफ़ेद होता है और हंस भी सफ़ेद होता है, लेकिन बगुले की प्रवृत्ति क्या होती है? जैसे मायावी सामान्य मनुष्य की प्रवृत्ति होती है ना, बाहर दिखता कुछ और है, होता कुछ और है, वास्तविकता कुछ और होती है। तो जैसे वो किसी संत ने कहा कि तन मैले मन उजले, ऐसे बगुला अंग, ताथे तो कौआ भला तन मन एक ही रंग। कि बगुला क्या होता है, अंदर कुछ और बाहर कुछ और, देखने में तो सफ़ेद दिखता है लेकिन उसकी प्रवृत्ति कैसे होती है। एक लोक व्यवहार में एक टर्म्स, एक शब्द प्रचलित है जिसको कहते हैं बगुला भगत। बगुला भगत का तात्पर्य क्या होता है कि बगुला क्या करता है, एक पाँव में खड़ा हो जाता है किसी जगह पर, अगर उसको मछली पकड़नी हो ना तो बिल्कुल स्थिर रूप में खड़े खड़ा हो जाता है, जैसा कि कोई तपस्वी व्यक्ति तपस्या कर रहा हो। अब जब वो खड़ा है तो मछलियों को क्या पता कि ये क्यों खड़ा है, तो वो पास में चली जाती है। तो अब वो जिस लिए खड़ा होता है वो मंजिल उसकी पूरी हो जाती है, वो लक्ष्य उसका पूरा हो जाता है, मछली को वो पकड़ लेता है। इसी तरह से इस संसार के जीव जो कुछ भी करते हैं वो किसी न किसी स्वार्थ के वशीभूत होकर के करते हैं। देखने में भले ही वो हंस जैसा दिखे। अच्छा, ये तो हो गया बगुला, जीव सृष्टि की प्रवृत्ति। ईश्वरीय सृष्टि जिनको हंस कहा गया है, हंस की एक विशेषता होती है। कहा जाता है कि वो दूध और पानी को अलग अलग करके पी सकता है। इसके पीछे कारण क्या है कि हंस की चोंच में एक तरह का ऐसा केमिकल होता है कि जैसे ही वो दूध में अपना मुंह डालता है ना, तो वो दूध में जो पानी है वो फट करके अलग हो जाता है। जैसे हम पनीर बनाना होता है तो हम क्या करते हैं, कोई ना कोई खट्टा पदार्थ डालते हैं जिससे कि दूध का जो सार है वो ठोस रूप में आ जाता है और जो असार है वो पानी के रूप में निकल जाता है। तो ये क्वालिटी प्राकृतिक रूप से हंस के अंदर होती है। तो जो ईश्वरीय सृष्टि है उनके विषय में ये एक संकेत किया गया कि वो माया के विषय में और ब्रह्म के विषय में अलग अलग करके पहचान कर सकते हैं। और परमहंस का मतलब है कि जीव और ईश्वरीय सृष्टि से भी ऊपर की जो अवस्था है, हंस से भी जो श्रेष्ठ है, तो उसको कहा गया है ब्रह्म सृष्टि। कि उनमें एक कला तो है ही कि वो माया और ब्रह्म को अलग अलग करके जान सकती हैं, लेकिन ईश्वरीय सृष्टि की विशेषता क्या है कि वो जान सकती हैं, वो ज्ञान प्रेमी होती हैं। ईश्वरीय सृष्टियों को ज्ञान प्रिय होता है, लेकिन ब्रह्म सृष्टि जान भी सकती हैं और वो पा भी लेती हैं। ठीक है, तो इसलिए उनको परमहंस कह करके वर्णित किया है। तो ये हो गए जीव, हंस और परमहंस, ये तीन प्रकार की सृष्टि है। तो उनमें से अब यहाँ विशेष रूप से ब्रह्म सृष्टियों के विषय में बताया गया इस प्रकरण में कि वह ब्रह्म सृष्टि वही है जिनके लिए मुहम्मद साहब ने पैगाम दिया, संदेश दिया, और विजय अभिनंद बुद्ध निष्कलंक स्वरूप भी उनके लिए ही जाहिर हुए, प्रकट हुए हैं। ठीक है, और जो आखिरी संदेशवाहक हैं आखिरुल इमाम मुहम्मद मेहदी साहिब उज़्ज़माम, जिसको कते परंपरा में कहा गया है, तो वह भी उन ब्रह्म सृष्टियों के लिए ही आए हैं। और वो ब्रह्म सृष्टि तो कोई कोई ही होती है। लाखों की भीड़ में जो चौपाई कही गई है ना कि न जाने इस झुंड में कौन सुहागिन होए, इस चौपाई को आप दो तरह से समझ सकते हैं कि इतने सारे झुंड में कोई भी ब्रह्म सृष्टि हो सकती है, तो ये सकारात्मक भी हुआ कि कोई भी हो सकता है, और नकारात्मक ये कि सारे ब्रह्म सृष्टि नहीं है, कोई कोई ही होगा ऐसा। न जाने मतलब किसी को पता ही नहीं। तो वो जो ब्रह्म सृष्टि है उन ब्रह्म सृष्टियों की जागृति के लिए अक्षरातीत परब्रह्म स्वयं कते परंपरा के अनुसार आखिरुल इमाम मोहम्मद मेहदी और Hindu परंपरा के अनुसार विजय अभिनंद बुद्ध निष्कलंक के रूप में जाहिर हुए।
अब वो जाहिर हुए तो क्या किया, उन ब्रह्म सृष्टियों को जगाने के लिए वाणी का ज्ञान दिया और अलग अलग जगहों पर जाकर के अब ब्रह्म सृष्टियों को जागृत करने के लिए प्रयास कर रहे हैं। अब उसी क्रम में श्री जी कहाँ पहुँचे? दीप बंदर। ठीक है, दीप बंदर पहुँचे तो वहाँ पर अब एक साथी हैं, उनका नाम है जयराम। उनको जयराम कंसारा के नाम से जानते थे, जयराम भाई कंसारा के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि गुजरात में एक प्रचलन है, कोई भी स्त्री है उसके नाम के साथ बाई जोड़ा जाता है अथवा बहन जोड़ा जाता है, और कोई भी पुरुष है तो उसके नाम के साथ में भाई जोड़ा जाता है। तो जयराम भाई एक सुंदर साथ हैं, एक साथी हैं। और कंसारा इसलिए कहा गया क्योंकि कांसे की बर्तन बनाने का वो काम करते थे। तो उनसे जब जाकर के मिले तो अब उनको खुशी हुई कि कोई है जो अपने यहाँ का है, अपना है, वो मुझसे मिलने के लिए आया है। अब जयराम जी श्री देवचंद्र जी से तारतम्य ज्ञान ग्रहण कर चुके थे, लेकिन उसके बाद चूंकि जैसा कि हमने कल की चर्चा में भी सुना था कि देवचंद्र जी से भी जो भी जागनी हुई वो आड़ी का लीला के माध्यम से हुई, तो इस वजह से जयराम भाई पुनः माया में अब मग्न हो चुके थे, तो काम माया का ही करते थे केवल। तो श्री जी ने अब कहा कि मैं तो तुम्हारे लिए आया हूँ। तब जवाब दिया श्री जी ने, हम आए तुम्हारे काज, हमको भेजा हक ने, हुक्म दिया श्रीराज। कि हक अक्षरातीत धामधनी श्रीराज जी के हुक्म से मैं यहाँ पर तुम्हें जगाने के लिए आया हूँ, और मेरा काम क्या है, ढूंढ काढ़ो साथ को, माया करो खबर, याद करो निज धाम को। ढूंढ करके, काढ़ो मतलब निकालना, कि मेरा काम क्या है, माया से सब सुंदर साथ को निकालना, माया से सावधान करना, और फिर आपको इसकी सुरता को परम धाम की तरफ लेकर के चलना। अब वहाँ चर्चा होनी शुरू हुई, तो चर्चा के क्रम में अब शुरुआत हुई श्री देवचंद्र जी से लेकर के सारी चर्चा हुई। अब इतने दिन से दीप बंदर में रह रहे थे, अब श्री जी जागृत, उनकी जागनी के लिए कुछ कठोर शब्द कहना उन्होंने शुरू किया कि जैसे श्री जी कह रहे हैं कि कौन साथ तुम काढ़िया, किनको राह बताई।
कि आपने इतने समय तक दीप बंदर में रहते हुए ऐसे कौन से सुंदर साथ को काढ़िया मतलब निकाला, माया से ऐसे कौन से सुंदर साथ को निकाला। कौन साथी श्री देवचंद्र जी को नूर रोशनी न दिल में लियाई। यदि आपने अपने हृदय में तारतम्य ज्ञान का उजाला ही नहीं किया तो फिर आप देवचंद्र जी के कैसे साथी, मतलब देवचंद्र जी से आपने जो तारतम्य लिया, सुंदर साथ होने का जो दावा किया, वो दावा फिर कैसा रहा। तुमको ऐसा न चाहिए कर बैठो एती अंधेर। कि आपको ऐसा नहीं चाहिए कि आप ऐसे अंधेरे में चले जाओ, गुमनाम जीवन यापन करने लग जाओ, क्योंकि श्री धाम धनी को देख के तुमको शर्म ना आई फिर। श्री जी कह रहे हैं कि हे जयराम भाई, एक बार चर्चा सुनने के बावजूद, धामधनी की पहचान करने के बावजूद क्या आपको इतनी शर्म नहीं आई? न कभी आपने पाती लिखी, पाती मतलब चिट्ठी लिखी परमधाम के संबंध से, क्योंकि लव के संबंध की तो कोई बात नहीं हो रही है। और जब श्री देवचंद्र जी का धामगमन हुआ, अंतर्ध्यान की लीला हुई, न तब आप आए, न बिहारी जी के गादी पर बैठाए जाने पर आप आए, और आप तो माया में इस तरह से मिल गए हैं, कहते हैं मिल गए माया मीने जाने अनादि के इत। ऐसा लग रहा है कि आप तो अनादिकाल से यहीं के हैं, और अनादिकाल से यहाँ के कौन है? जीव सृष्टि। क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले हमने तीनों सृष्टियों का विवरण पढ़ा, उसका कारण ये था कि पहले लक्षण बता रहे हैं कि जीव ईश्वर और ब्रह्म के लक्षण ये हैं, इनकी पहचान ये है, और उसके बाद अब आगे बता रहे हैं तो हमें समझ में आया कि हम उनमें से कौन सी कैटेगरी के हैं, क्योंकि देखने में तो पता नहीं चलेगा, रहनी से पता चलेगा कि हमारी रहनी कैसी है। तो श्री जी ने कहा कि आप तो ऐसा व्यवहार कर रहे हो कि आप अनादिकाल से इस माया के हो। वाणी कहती है तुम आइयाँ छल देखने, भील गैया माहे छल, छल को छल न लागही ओ लहरी ओ जल। जैसे एक चींटी है अथवा कोई कीड़ा है जो गोबर में पैदा होता है और गोबर में ही मर जाता है, उसको गोबर से बदबू आएगी नहीं, क्योंकि अब वो उस चीज़ का आदी हो चुका है, यूज टू हो चुका है। लेकिन यदि उसको एक बार के लिए भी चीनी के डिब्बे में डाल दिया जाए अथवा मिठास के डिब्बे में, तो अब उसको वापस गोबर में जाने में या तो मन नहीं करेगा, या फिर जिसने गोबर को ही अपना घर मान लिया हो तो उसकी अवस्था ऐसी होगी कि चीनी को देख करके उसको लगेगा कि कितना गंदा है। जैसे कहा जाता है ना कि जैसे सुअर है, सुअर को अगर पूछा जाए कि तू तुझे स्वर्ग जाना है तो वो पूछता है कि गंदगी मिलेगी वहाँ पे। तो यहाँ पर श्री जी दृष्टांत दे करके समझा रहे हैं कि आप तो माया में ऐसे घुस गए हो कि ऐसा लगता है कि आप अनादिकाल से यहीं के हो। क्या आपको ऐसा नहीं लगता है कि हमें जागृत होकर के परमधाम जाना है? कह रहे हैं कि आपको अपनी बुनियाद, बुनियाद मतलब नींव, मूल नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि आप तो श्री देवचंद्र जी के समय के साथी हो, आपने उनसे तारतम्य लिया है और न आपने ये देखा कि श्री देवचंद्र जी के अंदर विराजमान राज्य की पहचान की न आपने, और न आपने देखा कि माया में हम मिल चुके हैं। हम तो माया देखने आए हैं, तुम आइया छल देखने भील गैया माहे छल। तो हम छल देखने आए हैं, छल में मिलने नहीं आए हैं। अच्छा, देखने का आनंद कोई कब ले सकता है? समुंदर देखने के लिए, समुंदर की लहरों का आनंद अगर लेना हो तो किनारे पर बैठना पड़ता है। माया देखना है अगर तो दृष्टा भाव रखना पड़ता है, अन्यथा आप डूब जाएंगे। और माया के कहर से, माया के दुख से बचने का एकमात्र उपाय क्या है? जैसे आप घर में पिक्चर देखते होंगे ना कई बार, तो भूत की कोई मूवी देखते होंगे, हॉरर मूवी देखते होंगे, तो पिक्चर देखते हुए डर लगता है तो आप क्या करते हैं? अच्छा, डर कब लगता है? जब आप उसको देखते देखते इतने एकाग्र होते हैं, क्योंकि उसमें विजुअल और साउंड इफेक्ट ऐसे डाले होते हैं कि धीरे धीरे आपको ऐसा लगता है कि आप अभी उसी के पात्र हैं। अच्छा, अचानक से अगर कोई डरावना सीन आ जाए, डरावना दृश्य आए तो आप चौंक जाते हैं। अच्छा, अब क्या होता है कि जो थोड़े से समझदार व्यक्ति है ना, जिनको देख देख करके आदत लग गई है कि जैसे साउंड से पता चल जाता है, कईयों को अंदाज होता है कि अब अचानक से कुछ सामने आने वाला है, तो वो क्या करते हैं, वॉल्यूम कम कर लेते हैं और थोड़ा बहुत इधर उधर देखने लग जाते हैं। इससे क्या होता है, अब उनकी जो सुरता है वो उस पिक्चर के अंदर से वापस बाहर आई है और अब वो दृष्टा भाव में है। दृष्टा भाव में होने पर डर नहीं लगेगा ना। इसी तरह से माया का भी दृष्टांत समझना चाहिए। माया भी एक तरह की हॉरर मूवी है, यहाँ बहुत सारी डरावनी चीज़ें हो रही है, लेकिन अब इस डर से बचना है, अगर इसके प्रभाव से बचना है तो हमें दृष्टा भाव अपनाना होगा। ये देखना होगा कि हम बैठे कहीं और हैं। वो आगे बीतक में ही चौपाई आती है ना, देखे बैठे माया मीने ठौर बका हक जात। हम ठौर में अखंड के जगह पर बैठ करके माया को देख रहे हैं। तो श्री जी कह रहे हैं कि हम आए माया देखने, क्यों ऐसा भूलो इत, कि इस तरह से आप क्यों भूल रहे हो। जब ऐसे खंडनी के वचन कह करके समझाया श्री जी ने, और ये भी दृष्टांत दिया, कहते हैं कबलो कासा कूटेगा, कबलो हथौड़ा एहरन, कबलो घर में बैठेगा, आई सिर पर कयामत रोशन। क्योंकि कांसा कूटने का काम था ना, हम सब अपने अपनी तरफ से कांसे कूट रहे हैं। कांसे कूटने का मतलब अपने अपने हिसाब से व्यवसाय कर रहे हैं ना।
जयराम भाई भी क्या कर रहे थे? अपने लौकिक जीवन यापन के लिए, लौकिक पेट भरने के लिए, लौकिक परिवार के पालन पोषण के लिए सारा कार्य कर रहे थे। हम भी इसी तरह से, कोई दुकान रूपी अहरन हथौड़ा चला रहा है, कोई व्यापार रूपी, कोई किसी और रूप में, तो हम क्या कर रहे हैं? हम भी जयराम भाई की तरह ही माया में लगे हुए हैं। होता क्या है कि जब भी जयराम भाई जी के इस प्रसंग को हम सुनते हैं या किसी और ब्रह्ममुनि के प्रसंग को सुनते हैं, तो हम यहाँ पर जयराम भाई जी की एक नेगेटिव इमेज बना लेते हैं अपने आप ही सुन करके कि जयराम भाई तो माया में जा करके क्या हो गए थे, फंस गए थे। ऐसी हमारे अंदर अब इमेज बन गई। फिर आगे जब हम प्रसंग सुनते हैं तो अब अब हमारी इमेज थोड़ी सी साफ होती है कि जयराम भाई वैसे तो माया में जा कर के फंस गए थे और कुछ समय के बाद में श्री जी की चर्चा सुनी और जागृत हो गए। हमने क्या किया? हम भी माया में जयराम भाई जी से भी ज़्यादा डूबे हुए हैं और श्री जी ने तो तब कुछ समय ही चर्चा की थी। अभी प्रसंग आएगा फिर मैं आगे इस चीज़ का वर्णन करूँगा। कह रहे हैं कि ये जो माया है, एक और दृष्टांत दिया श्री जी ने कि कोई ना अघाया इनमें चचोड़त ठौर मुर्दार। ये एक दृष्टांत है। अघाने का मतलब पेट भर जाना, कि इस माया तृप्त होना, पेट भरने का मतलब कि इस माया से किसी की भी तृप्ति नहीं हुई है। कैसे? कि जैसे कुत्ता होता है, माया से तृप्ति कैसे होती है उसके विषय में बता रहे हैं कि जैसे कुत्ता होता है, दृष्टांत वही है, वो जैसे कोई सूखी हड्डी लेकर के चबाने लगता है। जब चबाने लगता है तो हड्डी उसके मसूड़ों में चुभ जाती है और मसूड़ों में से खून निकलने लगता है। तो जब खून का स्वाद उसको आता है कुत्ते को, तो कुत्ता क्या सोचता है, ये स्वाद किसका है, हड्डी में से रस आ रहा है ऐसा सोचता है, जबकि वो रस तो उसके खून का है। इसका मतलब वो कुत्ता अपना नुकसान कर रहा है कि फ़ायदा कर रहा है? अपना ही खून वो चूस रहा है ना, तो उसका नुकसान हो रहा है। लेकिन क्या सोचता है वो कि ये तो बहुत फायदे का सौदा है, देखो हड्डी में से बहुत स्वाद मिल रहा है, बहुत अच्छा रस आ रहा है। मनुष्य भी कुछ ऐसा ही करता है। इसको मैं एक दृष्टांत से समझाऊं तो वैसे मैं कई बार ये दृष्टांत दे चुका हूं कि जैसे एक व्यक्ति है, आठ घंटे की अगर वो जॉब करता होगा या ड्यूटी करता होगा, तो थोड़ा और धन कमा लूं इस लालसा में वो ओवर टाइम कर लेता है, तो दस घंटे बारह घंटे। अब शरीर की तो एक क्षमता है ना, एक लिमिट है। कुछ लोग सोलह सोलह घंटे भी काम कर लेते हैं कि हमें तो ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाना है ऐसे। लेकिन अब पैसे तो जमा कर लिए, दुगना पैसा जमा कर लिया। मान लीजिए कि महीने में अगर वो लाख रुपए कमाता होगा तो डबल काम करके उसने दो लाख रुपए कमाए, फ़ायदा हुआ ना।
फायदा हुआ। लेकिन अब इसका दूसरा पक्ष क्या है जिसके विषय में सोचते नहीं हैं। लोगों की प्रवृत्ति है कि वो एक तरफा सोचते हैं, आधा अधूरा सोचते हैं, छोटा प्रॉफिट और बड़ा लॉस कर लेते हैं, छोटा फायदा और बड़ी हानि। अब होता क्या है उसका दूसरा पक्ष ये कि एक लाख रुपए कमाने की जगह पर वो दो लाख रुपए कमाने लग गया, लेकिन आठ घंटे काम कर पाने वाले शरीर से जब वो सोलह सोलह घंटे काम करेगा तो शरीर में कोई ना कोई बीमारी आएगी, आएगी कि नहीं? और जब वो बीमार होगा तो क्या करेगा? हॉस्पिटल जाएगा, और जो उसने एक्स्ट्रा काम करके पैसा जमा किया है उसको हॉस्पिटल में, और क्योंकि जब पैसा कमा लिया तो फिर सोचता है कि चलो सरकारी में कौन जाए, प्राइवेट में ही चलते हैं। अब आजकल प्राइवेट जो हॉस्पिटल हैं वो तो प्राइवेट हॉस्पिटल की तरह नहीं रहे, वो तो बन गए हैं अब होटल की तरह। वहाँ पर जो रूम वगैरह होते हैं ना, वो भी जैसे नॉन एसी, फिर एसी, फिर डिलक्स, फिर लग्जरी, इस तरह से होटल की तरह रूम है वहाँ, ठीक है। अब वहाँ टेलीविज़न वगैरह की सारी व्यवस्था है, घंटी बजाने पर सब लोग आ जाते हैं इस तरह से। तो होटल जैसी जब व्यवस्था हो गई, मनुष्य सोचता है कि चलो जब अच्छा कमा ही लिया है तो अच्छे हॉस्पिटल में चले जाते हैं। जबकि हॉस्पिटल में उसको जाने की ज़रूरत क्यों पड़ी? उस पै, जिस पैसे को वो हॉस्पिटल में खर्च कर रहा है उसी को कमाने के लिए जाने की ज़रूरत पड़ी। तब अब किसी अच्छे से हॉस्पिटल में लेटे लेटे बिस्तर में पड़े पड़े वो उस कुत्ते की तरह ही सोच रहा होता है। जैसे वो सोचता है कि इस हड्डी में से रस आ रहा है, वैसे ही वो मनुष्य भी सोचता है कि अगर मैंने पैसा नहीं कमाया होता तो मैं तो अभी मेरी हालत क्या होती बीमार होने पे। अब पैसा कमा लिया है तब जा कर के मैं इस प्राइवेट हॉस्पिटल का आनंद ले पा रहा हूँ, लाभ ले पा रहा हूँ। अगर मेरे पास पैसे नहीं होते तो क्या होता। जबकि जितनी जद्दोजहद, जितनी मशक्क़त उसने की है, अगर उतना नहीं करता, सामान्य गुजारे के हिसाब से कमा पाता तो वो इतना बीमार होता ही नहीं। इसका मतलब उस के जैसी ही हालत है हम सब की। कहीं ना कहीं से हम फायदे के चक्कर में बड़ा नुकसान कर रहे होते हैं। तो श्री जी ने क्या कहा, कोई ना अघाया, इनमें किसी की तृप्ति नहीं हुई है। चचोड़त ठौर मुर्दार, श्री धाम धनी सुख छोड़ के क्या हमेशा होगे ख्वार। ख्वार मतलब मिट जाना, कि माया में हमेशा के लिए मिट जाओगे, वो भी क्या छोड़ के, धाम धनी का सुख छोड़ करके। और ये माया तो ऐसी, संसार ऐसा है, कहते हैं एह इंद्रियन के स्वाद को लागा सब संसार। ये सारा संसार तो इंद्रियों के स्वाद के चक्कर में फंसा हुआ है। सब सोच रहे हैं कि इस हड्डी में से रस निकल रहा है, और ये तो मोह के जीव हैं। ये मोह के जीव रहेंगे मोह में, तुमको तो चाहिए विचार। तुमने किस बात का विचार करना चाहिए कि दावा किया है ब्रह्म सृष्टि का, और काम कैसे कर रहे हो मोह के जीव की तरह। अब दोनों में फर्क तो इतना होना चाहिए ना।
तुमसे माया जीव से एता भी न होए फर्क। श्री जी कह रहे हैं आगे कि दोनों में क्या फर्क हुआ फिर, कि ब्रह्म सृष्टि को तो माया के जीव तो चलो माया के स्वाद में डूबेंगे, लेकिन ब्रह्म सृष्टि को किस में डूबना चाहिए? कहते हैं श्री धाम धनी की जिक्र में हुआ चाहिए गरक। गरक मतलब डूबना। तो ब्रह्म सृष्टि को क्या चाहिए कि वो परमात्मा के चिंतन में डूबे, उनके आनंद में डूबे, उनके सुख में डूबे। लेकिन आपके अंदर तो ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है। श्री जी कह रहे हैं जयराम भाई कंसारा को उस समय और आज इस बीतक के माध्यम से हम सब जयराम भाई को कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं कि सो बोए ना आवत तुम में, चर्चा और चितवनी की तो तुम्हारे अंदर खुशबू भी नहीं है, मतलब नामो निशान नहीं है। न बोए सो बोए ना आवत तुम में, ना चर्चा चितवन, चर्चा की भी निशानी नहीं है कोई, और न चितवन तुम करते हो, और न साथ मिलावा सही है, न तुम सुंदर साथ से मिलते हो, ना दिल को किया रोशन, तुमने अपने दिल को भी ज्ञान के प्रकाश से रोशन नहीं किया, उजाला नहीं किया। जब ऐसी बातें श्री जी ने कही तो कहते हैं ए वचन सुन के रोइया। हमें दर्द हुआ सुन करके, हमें दुख हुआ, हमें बुरा लगा कि हम भी इस तरह से माया में हैं, नहीं। और जो मैं कह रहा था पहले कि प्रसंग आने पर आगे बात होगी, तो वो बात यह है कि जब श्री जी साहब ने जयराम भाई कंसारा जी को ये सारी चर्चा सुनाई, तो एक ही बार की चर्चा में उनको अपनी गलती का एहसास हुआ। उन्होंने अपने ऊपर लेकर के कहा, क्योंकि महान लोगों की ये शैली होती है कि वो दूसरों का दोष नहीं दिखाते, वो अपने ऊपर ही लेके कहते हैं कि हमें ऐसा करना चाहिए, हमारे अंदर ये कमी है। तो श्री जी ने कहा कि मेरे अंदर इतनी कमी है कि धामधनी की पहचान करने के बावजूद भी मैं बार बार उनको पीठ देती रही। पीठ देने का मतलब, मैंने आपकी तरफ को अगर पीठ दे दिया तो क्या होगा, चेहरा किसी और तरफ हो जाएगा, मतलब मैं किसी और को देख रहा हूँ। इसी तरह से राज्य को पीठ देने का मतलब मेरा ध्यान माया की तरफ चला गया। और उसमें एक और चौपाई उन्होंने कही कि रोम रोम कई कोट अवगुण, ऐसी मैं गुनहगार, ए तो कही मैं गिनती पर गुन्हे को नाही सुमार। कि मेरे अंदर ऐसे अवगुण थे और आपने क्या किया, अंतिम चौपाई में, उसी प्रकरण के अंतिम चौपाई में कहा कि धनी जी के गुण की मैं क्या कहूँ, इन अवगुण पर एते गुण। हमारे इतने अवगुण होने के बावजूद भी राज्य ने हम पर हमेशा गुण ही किया, उपकार ही किया है। महामती कहे इन दुल्हे पर मैं वारी वारी दुल्हिन, कि आप हमारी आत्मा के दुल्हा हैं, प्रियतम है, और मैं आपके ऊपर वारी वारी अर्थात बलिहारी जाती हूँ, समर्पित होती हूँ। ये भाव श्री महामती जी ने व्यक्त किया। अब यहाँ जयराम भाई जी भी श्री जी से कह रहे हैं कि आपने हमारी तरफ नहीं देखा, हमारे अवगुणों को नहीं देखा और हमारा हाथ पकड़ लिया, जबकि हम तो माया में डूबे हुए थे। इस तरह की जब चर्चा हुई, घर के सारे लोग आए और चर्चा सुन रहे हैं, सब ने श्री जी के स्वरूप की पहचान की। अब ये चौपाई आगे कह रहे हैं, इन भांत की चर्चा भई, सब मिला घर का साथ, सब आए चरणों लगे, जो धनिये पकड़े हाथ। ये जो जो धनिये पकड़े हाथ है ना, इसी तरह का भाव लिए हुए अनेकों चौपाइयाँ आगे आएंगी, जिसमें कहा गया होगा, जैसे बीतक की अंतिम चौपाई भी यही है कि महामती कहे सैयन को, ए सेवा के कहे साथ, यहाँ ते ही खड़े रहे, जाके धनिये पकड़े हाथ। तो इसका मतलब क्या है, शाब्दिक अर्थ कि सेवा में वही खड़ा होता है धामधनी जिसका हाथ पकड़ते हैं, वाणी-चर्चा वही सुनता है जिसका हाथ राज्य पकड़ लेते हैं। इस तरह के बहुत सारी चौपाइयाँ हैं। अब इसको सुन करके हम आधी बात समझ करके ये ना सोचें कि राज्य कराएंगे तो हम सेवा कर लेंगे, राज्य हाथ पकड़ेंगे, ऐसा कहा ना, राज्य कराएंगे तो हम चितवनी कर लेंगे, ऐसा नहीं है। क्योंकि राज्य को दोष देना कि वो नहीं करा रहे हैं। जैसे एक बार क्या हुआ कि मैंने किसी एक सुंदर साथ को फ़ोन किया, बातचीत चल रही थी ऐसे ही सामान्य रूप में, तो मैंने पूछा कि दो तीन साल पहले की बात है, मैंने कहा सुंदर साथ जी आप सरसावा के कार्यक्रम में आ रहे हैं? तो कहते हैं कि राज्य का हुक्म होगा तो हम आ जाएंगे। मैंने बोला राज्य टिकट करके आपके घर में थोड़ी भेजेंगे, प्रयास तो आपको ही करना पड़ेगा, टिकट आपको करने की ज़रूरत है। राज्य ने हम पर मेहर करके ज्ञान दिया है, तो यहाँ राज्य हाथ पकड़ेंगे तो ऐसा कहने का तात्पर्य यह है, जैसे एक कहावत पता है आपको, कहते हैं ना डूबते को तिनके का सहारा, पता है? तो कोई व्यक्ति डूब रहा हो तो वो तिनके का सहारा मतलब कोई सामान्य सहारा भी मिले तब भी वो निकल जाता है। अच्छा मान लीजिए कि कोई व्यक्ति डूब रहा हो और आप बचाने के लिए गए, उस व्यक्ति ने ऐसे अपने हाथ पीछे बांध लिए हैं, उछल रहा है, बचाओ बचाओ भी कर रहा है, लेकिन वो हाथ पीछे से आगे नहीं ला रहा है। आप कह रहे हैं कि भाई हाथ दे तभी तो बचाऊंगा, और वो दे नहीं रहे, आप क्या करेंगे? क्या करेंगे? उठा के लेके नहीं जा सकते क्योंकि उसका वजन प्लस आपका वजन तैर नहीं सकते है ना, तो आप क्या करेंगे? छोड़ करके वापस चले जाएंगे, है ना। इसका मतलब क्या है कि जिसको बचाया जा रहा है उसका भी कर्तव्य है। एक कहावत कही जाती है कि God helps them who help themselves, कि परमात्मा उसकी सहायता करता है जो स्वयं की सहायता करते हैं। ठीक है। अब होता क्या है, अमूमन बहुत सारे लोग हुक्म को दोष देते हैं कि परमात्मा का आदेश नहीं हुआ, परमात्मा कराएंगे तो कर लेंगे, राज्य कराएंगे तो कर लेंगे, राज्य बुलाएंगे तो बोल लेंगे, राज्य चितवनी कराएंगे, बैठाएंगे तो बैठ जाएंगे। ऐसा नहीं है।
या तो ऐसा हो कि आपने सर्वस्व समर्पण कर दिया हो राज्य के प्रति, उस अवस्था में तो ये कहने की भी आवश्यकता नहीं पड़ती। वरना आपने कभी ऐसा कहा कि राज्य खाना खिलाएंगे तो हम खा लेंगे, या खुद पकाने लगते हैं? क्या करते हैं? खाना खुद ही बनाते हैं। अच्छा, मान लीजिए कि खाना पका लिया, परोस लिया, अब आप क्या कहते हैं कि राज्य आकर के खिलाएंगे अथवा राज्य आदेश देंगे तो हम खाएंगे, कहते हैं? पेट में जो गुड़गुड़ हो रहा है ना भूख की वजह से, उसी को आदेश समझेंगे कि अब भोजन ग्रहण करना है। इसी तरह से आत्मजागृति के क्षेत्र में भी हमें ऐसा ही समझना चाहिए। और वाणी क्या कहती है, ताथे हुक्म के सिर दोष दे बैठ न सके मोमिन। ब्रह्म सृष्टि कभी भी राज्य के हुक्म को दोष दे करके नहीं बैठती है। एक बार क्या हुआ कि एक गांव में बाढ़ आ रही थी, गांव डूब रहा था, तो सब लोग गांव से निकल गए। सबको आवाज़ दी, गांव में सहायता करने की प्रवृत्ति होती है ना, तो आवाज़ दी, सब लोग निकल गए। पता चला कि एक जो व्यक्ति है उस गांव का, अपने आप को भक्त कहता था, वो वो निकाल निकला ही नहीं। कहने लगा कि भग, मुझे तो भगवान जी लेने आएंगे तब जाऊंगा। अब कुछ समय के बाद गांव के लोगों ने सोचा कि हम जाते हैं उसको बुलाने के लिए। अब नाव में गए, क्योंकि पानी काफ़ी भर चुका था। पहले तो बुलाने के लिए गए सब, जब पानी बढ़ रहा था धीरे धीरे तभी बुलाने के लिए गए, तब भी नहीं माना। पानी थोड़ा बढ़ गया तो वो दूसरी मंजिल पर चला गया, थोड़ा और बढ़ा तो छत पर चला गया, लेकिन वहाँ से वापस नहीं जा रहा है। फिर नाव लेकर के कुछ लोग बुलाने के लिए गए, तब भी नहीं माना। वो कहता है कि नहीं, भगवान जी आएंगे तब जाऊंगा। फिर कुछ समय के बाद में सरकारी सहायता पहुंची, हेलीकॉप्टर लेकर के भी उसको बुलाने के लिए गए, वो माना ही नहीं, मना करता रहा, पानी भरता गया और डूब करके मर गया। तो अब जब भगवान के सामने पहुंचा, एक दृष्टांत समझाने के लिए, जब भगवान के सामने पहुंचा तो कहने लगा कि भगवान मैं आपका इतना बड़ा भक्त था और आप मुझे बचाने के लिए भी नहीं आए। तो कहते हैं कि जो तुझे क्या लगता है, जो तुझे बुलाने के लिए तीन बार लोग पहुंचे, उनके मन में प्रेरणा देने वाला कौन था? तो ऐसा ही है, राज्य किसी न किसी को माध्यम बना करके कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में आपको वाणी-चर्चा से जुड़ने के लिए, चितवनी से जुड़ने के लिए, सेवा से जुड़ने के लिए प्रेरित करते रहते हैं। और आज वाणी जब हम पढ़ें तो हम माने कि ये राज्य का आदेश है, राज्य हमें कह रहे हैं, ये राज्य का हुक्म है। अन्यथा राज्य प्रत्यक्ष रूप से आपके सामने आकर के आपको हुक्म दें, उसकी अभी आपकी योग्यता नहीं हुई है। हाँ, वैसी पात्रता बनेगी तो राज्य साक्षात आके भी कहेंगे, हुक्म देंगे कि जैसे इंद्रावती को जागृत, सुंदर साथ को जगाने का हुक्म दिया, देवचंद्र जी के सामने प्रकट होकर के कहा कि अब सब साथ बुलाए के ले आओ अपने धाम, तो इस तरह से आएंगे भी। लेकिन तब तक के लिए तो हमें स्वयं ही परिश्रम करना पड़ेगा। अब इस तरह से <clears throat> Jairam भाई जी ने अपनी सारी कमी स्वीकार की, हमने अब तक स्वीकार नहीं किया, और माना भी होगा तो सिर्फ शब्दों में माना है, व्यवहार में हमारे वही है। इस बीतक को हम पिछले कई वर्षों से सुनते सुनाते आ रहे हैं, लेकिन हमारी अवस्था जयराम भाई कंसारा से अब पीछे ही है। अब क्या हुआ कि चर्चा समाप्त होने के बाद में कह रहे हैं कि आदर रसोई का किया नहवाए श्री मेहराज। ये चौपाई, इस चौपाई में एक रहस्य है, चौपाई पूरा पढ़ता हूँ फिर समझाता हूँ, ठीक है। आदर रसोई का किया नहवाए श्री मेहराज, बैठाए रसोई मिने अरुगाए श्री राज। एक ही चौपाई में उन्हें मिहिर राज शब्द भी संबोधित किया है और राज जी भी कहा है। मतलब क्या है कि स्नान कराया जा रहा है तो शरीर का स्नान हो रहा है इस भाव से कि चलो मिहिर राज जी नहा रहे हैं। लेकिन जब वो भोजन करा रहे हैं ना तो सुंदर साथ भोजन करा रहे हैं, तो ये भाव लेकर के करा रहे हैं कि हम राज जी को भोग अरुगा रहे हैं। तो ये भाव लेकर के उन्होंने भोजन ग्रहण कराया, श्री जी ने भोजन किया। अब सब लोगों ने भी जब भोजन की, भोजन के बाद में श्री जी को क्या कहा, प्रसाद सबों ने ले के करी पौढ़ने की अरज। श्री जी को कहा कि श्री जी आप थोड़ी देर के लिए सो जाइए, पौढ़ना मतलब लेट जाइए, आराम कीजिए, सो जाइए। तो श्री जी ने कहा हम न आए पौढ़ने, हमारी तो और गरज, गरज मतलब इच्छा, चाहना, कि हम यहाँ पौढ़ने के लिए, लेटने के लिए, आराम करने के लिए नहीं आए हैं, हमारी तो, हमारा मतलब कुछ और है। हम क्यों आए हैं? तुम्हें माया से काढ़ने हम आए इन काज। क्यों आए हैं? आपको माया से निकालने के लिए। तुम छोड़ो मुर्दार को, मुर्दार मतलब ये जो नश्वर संसार है, इस नश्वर संसार के मोह को छोड़ो और याद करो श्री राज राज जी को याद करो। अब फिर से चर्चा करने बैठ गए। अब क्या हुआ <clears throat> कि अब चर्चा के क्रम में उन्होंने ब्रज की लीला का वर्णन किया और कहा देखो ब्रज की लीला में हम क्या करते थे। फिर बैठे चर्चा करने ब्रज को जो वर्णन, देखो पगले आपने क्यों कर भरे सेन। पगला मतलब कदम, ब्रज में आप कौन सा कदम चले थे, मतलब कौन सी चाल चले थे, उसको आप देखिए। अब ब्रज में क्या होता था कि कुटुंब परिवार सबके बीच में रहना होता था, लेकिन सबके बीच में रहते हुए भी सबसे अलग रहते थे। कैसे? ये हम सब सुंदर साथ के लिए सिखापन है। जयराम भाई जी का तो नाम है सिर्फ, लेकिन हमारे लिए सिखापन कैसे कि माया में रहते हुए भी हमें माया से अलग कैसे रहना है। कर्तव्य पालन करना है, लेकिन उस फल की इच्छा नहीं करनी है, उस फल के लिए रोना धोना नहीं करना है। गीता कहते हैं ना, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। तो हमारा अधिकार किसमें है? कर्म करने में है। अब मान लीजिए कि हम क्या करते हैं, हम दुखी कब होते हैं कि हमने अपने बच्चों को पालन पोषण किया उनका, फिर हम दुखी कब होते हैं कि बच्चे हमारा कुछ नहीं कर रहे हैं, बच्चे हमारी बात नहीं सुन रहे हैं। अच्छा, जिसके घर में बेटा होगा, बेटे की शादी हो जाएगी तो माता को पहले से ही असुरक्षा महसूस होने लगती है कि अब बेटा तो बहू के नियंत्रण में चला गया, बहू के कंट्रोल में चला गया। अच्छा, बहू क्या सोचती है कि मैं मतलब इसके लिए अपना घर बार छोड़ कर के आई हूँ तो पति जो है वो मेरी बात सुने। अब पति सोचता है कि माँ की सुनूँ तो पत्नी नाराज़ हो, पत्नी की सुनूँ तो माँ नाराज़ हो। इस तरह से बस यही चक्र चलता रहता है, यही सर्कल जो है वो चलता चलता रहता है। तो इस माया में रहते हुए हमें करना क्या है कि कर्तव्य सबके प्रति पूरा करना है, लेकिन इससे उदासीन रहना है। उदासीन रहने का मतलब हमने काम कर दिया, उसके बाद हम उसके फल के लिए नहीं रहे हैं, क्योंकि हमें उससे आशा ही नहीं है। और उदासीन व्यक्ति, जो निराश व्यक्ति ना, निराश का मतलब वो ये वो नहीं जो दुखी होकर के घूम रहा है, ऐसा नहीं। निराश का मतलब जिसको उम्मीद नहीं है, आशा नहीं है किसी चीज़ से, वो व्यक्ति हमेशा सुखी रहता है। एक सांख्य दर्शन के अंदर उदाहरण आता है, निराशा सुखी पिंगलावत। इसका अर्थ क्या है कि एक पिंगला स्त्री थी, वह उस नगर के कोतवाल के कोतवाल से प्रेम करती थी। तो अब कोतवाल को तो क्योंकि दुनिया भर का काम करना होता है ना, तो अब पहुंचने में देरी होती थी। वो क्या करती थी कि कई बार अब रात को प्रतीक्षा कर रही है, अब आज के जैसा होता तो मैसेज कर देते, व्हाट्सएप कर देते कि मैं नहीं आ पाऊँगा या लेट आऊँगा ऐसा, लेकिन उस समय तो ऐसा था नहीं। तो वो क्या करती थी कि रात को प्रतीक्षा करती थी। अब कभी ग्यारह बजे तक जग रही है, कभी बारह एक बजे तक जग रही है, कभी कभी रात भर जगती है तो आता नहीं है। फिर उसको दुख होता है कि मैंने रात भर उसके लिए प्रतीक्षा की और वो आया नहीं, तो वो रोने लगती है। ऐसा करते करते कुछ ही दिन में उसका जो शरीर है वो सूखने लग गया, क्योंकि कोई भी व्यक्ति रात भर जगेगा, प्रकृति की मर्यादा के खिलाफ कोई काम करेगा तो क्या होगा, शरीर बीमार पड़ जाएगा। अब उसकी आंखों में वो कालिख दिखने लगी, डार्क सर्कल कहते हैं ना आज की भाषा में, तो डार्क सर्कल दिखने लग गया, चेहरे में काले धब्बे पड़ने लग गए और अब उसका स्वास्थ्य जो है वो गिरता गया। तो उसको लगा कि उस इस एक व्यक्ति के पीछे मैं अपना जीवन क्यों बर्बाद करूं, आया तो ठीक है, नहीं आया तो ठीक है। जब उसने जब से इस तरह से विचार करना शुरू कर दिया, अब उसको किसी प्रकार की कोई तकलीफ होना बंद हुआ। तो जो भी व्यक्ति उस पिंगला की तरह ये होगा कि चलो आया तो कोई दिक्कत नहीं है, मिल रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं मिल रहा है तो भी कोई समस्या नहीं है। जब जब व्यक्ति ऐसा होने लग जाएगा तो वो सुखी होगा, और सुखी होकर के सिर्फ लौकिक सुख नहीं, वो अध्यात्म में भी आगे बढ़ जाएगा। अब क्या कह रहे हैं कि कुटुंब परिवार सब थे, रहते चित उदास। परिवार में रहते हुए भी परिवार से उदासीन रहते थे, जैसे कमल होता है ना। किसी संत ने कहा, ज्यों जल भीतर कमल रहे, जल में डूबत नाही, साधु जग में रहत भी लिप्तवान होना ही, कि कीचड़ में से कमल खिलता है, पानी में से कमल निकलता है, उसके बावजूद भी वो पानी से मुक्त होता है, अलग होता है। इसी तरह से इस संसार रूपी कीचड़ में से हमें हमेशा अलग रहना है कमल की तरह। तो ब्रज में हमने वही चाल चली, सबके बीच में रहते थे, सारा काम भी करते थे। देखिए चौपाई क्या कह रही है कि बैठे थे घर अपने। हम कहाँ रहते थे? कृष्ण जी के घर में जाकर के, नंद बाबा के घर में जाकर के तो कोई नहीं रहता था। कहाँ रहते थे? अपने अपने घरों में। लेकिन चित्त श्री राज के चरण, हमारा दिल कहाँ रहता था? श्री कृष्ण जी के चरणों में, हमेशा उनके सानिध्यता में रहता था। हीरे फिरे टहल में रहे प्रेम में मगन, चलते फिरते टहलते हुए हम हमेशा कृष्ण जी के प्रेम में मग्न रहा करते थे। और क्या कह रहे हैं, कोई न लगता तुमको इन माया को नहीं, इस माया के कोई नियम कानून बंधन तुम्हें नहीं लगते थे। रहो सदा छके जोश में आठों जाम इन प्रेम। आठों जाम मतलब हमेशा चौबीसों घंटे आप उस प्रेम के बंधन में अथवा प्रेम के जोश में ही रहते थे। अब आपको कई बार लगा होगा कि चौबीसों घंटे प्रेम में डूबना संभव है? संभव है क्या? नहीं, कालमाया के ब्रह्मांड में तो संभव नहीं है। लेकिन इसको संभव बनाना है तो कैसे करना होगा, मैं प्रैक्टिकली आपको बताता हूँ। जैसे कोई है, इस पंखे को बंद करना जल्दी, मैं प्रैक्टिकली समझा रहा हूँ, ठीक है, जाइए। हाँ हो गया, स्विच बंद कर दिया, चालू है अभी भी, पंखा देखते रहिएगा कब तक चलता रहेगा, अभी भी घूम रहा है ना, देखो काफ़ी समय लग जाएगा। तो जब हम सुबह उठते हैं, सुबह उठ करके राज्य को याद किया प्रेम पूर्वक चितवनी में, ठीक है, तो जैसे पंखा किससे चल रहा था? बिजली से, एनर्जी से, ऊर्जा से। राज्य से उसी प्रेम की ऊर्जा हमें मिली। तो जिस तरह से उस ऊर्जा का असर देखिए अब तक भी दिख रहा है, इसी तरह से राज्य की प्रेम को जो हमने सुबह लिया उसका असर हमें लंबे समय तक दिखता रहेगा। फिर धीरे धीरे क्या होगा, अब जैसे ग्रेविटी है, गुरुत्वाकर्षण बल, इस तरह से माया भी हमें अपने तरफ से खींचने का प्रयास करेगी और धीरे धीरे करके जैसे अब वो देखिए रुक चुका है ना, थोड़ा सा हिल रहा है, तो इसी तरह से हम भी जब रुकने वाले होंगे फिर हम क्या करेंगे, अब इसको चलाना होगा तो फिर स्विच ऑन करेंगे, बिजली से जुड़ जाएंगे। इसी तरह से फिर शाम के समय में हमें क्या करना है, फिर ध्यान करना है। अब क्या हो गया, फिर अगले कुछ समय तक उसकी ऊर्जा चलती रहेगी। प्रैक्टिकली समझ में आया? तो चौबीसों घंटे राज्य में डूबने का मतलब यह है कि एक बार हम ध्यान कर रहे हैं तो सोचे कि एक जड़ बिजली का असर इतने समय तक रहता है। राज्य का प्रेम तो चेतन है ना, राज्य स्वयं चेतन है, हमारा हमारी आत्मा चेतन है, तो उसका असर कितने समय तक रहेगा माया के प्रभाव के सामने, ठीक है। तो इसलिए जब हम ये करना शुरू करेंगे तो माया का प्रभाव हम पर नहीं चढ़ेगा। इसीलिए ये ब्रज का उदाहरण दिया कि ब्रज में भी उनका सारा का सारा ध्यान किस में रहता था, हमारा, उनका मतलब हमारा, कि माया का काम तो कर रहे हैं लेकिन फोकस किस में, कि काम किस लिए कर रहे हैं। देखिए बच्चों को दूध भी पिलाती थी गोपियां, तो ये था कि जब हम कृष्ण जी से मिलने के लिए जाएं तो ये बच्चा ना रोए, ये भाव रहता था। घर का सारा काम बिल्कुल चकाचक करके बढ़िया करके रखते थे ताकि कृष्ण जी से मिलने जाएं। परेशानी कब होती है? मान लो कोई बेटी अगर घर से बाहर निकली है तो माता पिता को कब बेटे की याद आती है? देखेंगे काम नहीं हुआ है तब गुस्सा आता है, है ना। अच्छा, काम सारा हुआ रहेगा तो नहीं पूछेंगे क्यों गई थी, ये वो, ये बिगड़ रहा है, ये खराब हो रहा है, ऐसा नहीं पूछेंगे। तो ऐसा ना हो इस वजह से गोपियाँ हम सारा माया का काम कर लेती थी कि हमारे जाने में कोई बाधा ना बने। अच्छा, अब इतना सब कुछ करने के बावजूद भी कभी कभी ऐसा होता था कि जाने के लिए कोई बहाना ना मिले तो हम क्या करते थे कि कई बार भरा हुआ जो घड़ा है पानी का वो फेंक देते थे चुपके से, और उसके बाद कहते थे कि हम पानी भरने के लिए जा रहे हैं, और मिल करके आते थे श्री कृष्ण जी से। तो उस समय कृष्ण जी से मिलने के लिए हम बहाने ढूंढते थे। आज हमें मिलना ना पड़े इस वजह से बहाने बनाते हैं। दोनों में फर्क है ना। तो इसलिए श्री जी ने ब्रज का उदाहरण देकर के समझाया कि ब्रज में तुम्हारा प्रेम कैसा था। अब इस जागनी के ब्रह्मांड में बार बार एक चौपाई बोली जाती है, ये कहा जाता है कि जागनी रास खेलाए, जागनी रास खेलाए, जागनी रास की बात की जाती है। ब्रज से रास की लीला में जब गए तो क्या हुआ, चौपाई देख लीजिएगा। क्यों कर जोग माया मिने बदले तुम आकार। आपने योग माया में गए और नया तन धारण किया। नया तन धारण करना किसका प्रतीक है? क्योंकि काल माया के शरीर से तो योग माया में प्रवेश नहीं किया जा सकता, क्योंकि इस शरीर में तो कहीं ना कहीं विकार रहता है। जब राज्य का प्रेम यदि पाना है तो हमें निर्विकार होना पड़ेगा इस काल माया के ब्रह्मांड में भी पहला, और उससे भी पहला, पहले से भी पहला ये मुख्य उस वो मुख्य बात ये कि यदि परमधाम के प्रेम का अथवा राज्य के आनंद का लाभ लेना है तो पहले ब्रज वाली स्थिति अपनानी पड़ेगी, क्योंकि रास का अधिकारी वही हो सकता है जो ब्रज की तरह प्रेम अपने हृदय में, अपने दैनिक जीवन में बसा पाया हो। तो अब श्री जी ने इस तरह से ब्रज और रास के दृष्टांतों से समझाया। अब आगे और भी लीला बहुत सारी है चर्चा के क्रम में। देखिए कह रहे हैं क्यों कर जमुना तट लगे थे करन झीलन। यमुना जी में आपने कैसे झीलना की, कैसे श्रृंगार किया, कैसे आपने स्नान के बाद में राज जी को आसन करके बैठाया, कैसे वहाँ पर अरोग आया, और फिर किस तरह से हम परमधाम गए मनोरथ पूरे न होने के कारण, है ना। वो तो हमने तीसरे दिन की चर्चा में भी सुनी थी। तो ये सारा करके फिर कह रहे हैं तीस वास्ते इंड तीसरा, ये तीसरा ब्रह्मांड, पहला ब्रज, दूसरा रास, तीसरा ये जागनी का जो ब्रह्मांड है वो भी किसके लिए रचा गया? तीस वास्ते इंड तीसरा रचिया तुम कारण, आपके लिए ये रचा गया। और इसमें कह रहे हैं कि त्रैगुण खिलौने तुम्हारे, तुम हो खास सयन। पंखा चला दीजिए। कि आप वो खास ब्रह्म सृष्टि हो जिनके की त्रैगुण भी खिलौने हैं। अब इसके आप अलग अलग तरह से अर्थ समझ सकते हैं। कुछ सुंदर साथ ऐसे समझते हैं और समझाते भी हैं, और वो कठोर भाषा में बोल देते हैं कि कई बार जैसे जो ब्रह्मा विष्णु शिव जी इत्यादि की पूजा करते हैं, अब त्रिगुण के रूप में वो भी तो है ना, वो प्रतीक है, तो उनके सामने कहते थे कि आप जिनकी पूजा करते वो तो हमारे खिलौने हैं। कैसा लगेगा सुन करके, है ना। तो इस तरह की भाषा नहीं होनी चाहिए। हाँ, जो ब्रह्मा विष्णु महेश है वह भी उस परब्रह्म का ध्यान करते हैं। या जो त्रैगुण हमारे खिलौने कहा गया है उसका तात्पर्य ये है कि जब हम अपनी शुद्ध अवस्था में होंगे, शुद्ध अवस्था का मतलब जब हम अपनी आत्मिक अवस्था में होंगे, जब हम आत्मभाव में होंगे, तो जिस त्रि त्रिगुण के बंधन में, तीन गुण के बंधन में जो संसार फंसा हुआ है, क्योंकि बंधन ही उसी चीज़ का है। संसार प्रकृति किससे बनी हुई है? तीन गुणों से, सत्व रज तमसम साम्य अवस्था प्रकृति। तो बंधन किस चीज़ का है? इस प्रकृति का और प्रकृति जन्य पदार्थों का। तो ये त्रिगुणात्मिका जो प्रकृति है इसको हमने अपने बंधन में यदि कर लिया तो त्रिगुण हमारे खिलौने हो गए, हम त्रिगुणातीत हो जाएं। एक तो होता है कि सतोगुणी हो जाना, एक है कि सतोगुण की अवस्था से भी ऊपर उठ जाना, ठीक है। तो ये हो गया तीन गुण को खिलौना मानना, ठीक है। तो अब आगे कह रहे हैं श्री जी ऐसी चर्चा कर रहे हैं कि इन चर्चा के रस में देखा न जाते दिन। कि श्री जी की चर्चा में सुंदर साथ को ऐसा आनंद आ रहा है, श्री जी को भी आनंद आ रहा है कि सुनने वाले मिले। क्योंकि कई बार क्या होता है, देखिए अब श्री जी कितनी कड़वे शब्द बोल रहे थे पहले, कड़वे मतलब कठोर शब्दों में खंडनी के वचन में समझा रहे थे। किसी को कह दिया जाए कि तुम्हारी हालत तो कुत्ते, उस कुत्ते की तरह है जो हड्डी को चबाता है और उससे रस लेता है, सोचे कि कितना कठोर शब्द है। लेकिन बात सत्य है, सत्य को समझाने के लिए परिस्थिति के आधार पर उनको बोलना पड़ा। एक प्रसंग आता है वाल्मीकि रामायण के अंदर, उसमें रावण से मारीच कहता है कि अप्रियस्य च पथ्यस्य वक्ता श्रोता च दुर्लभ। अप्रिय सत्य कहने वाला, कड़वा सच कहने वाला, कहने वाला भी मुश्किल से मिलता है और सुनने वाला, उसको समझने वाला, स्वीकार करने वाला तो और ही मुश्किल से मिलता है। कि अब यहाँ पर श्री जी कह रहे हैं, ब्रह्म सृष्टियाँ सुंदर साथ सारे सुन रहे हैं, कह रहे सब चर्चा में मगन भय। और उस समय जो सुंदर साथ सुनने वाले हैं, कह रहे ता समय साथ की सिफत कहीं न जाए या मुख। इस मुख से सुंदर साथ की महिमा का वर्णन नहीं किया जा सकता जो इस तरह से मग्न होकर के चर्चा सुन रहे हैं। अब ऐसे चर्चा के क्रम में सुंदर साथ की जागनी होना शुरू हुआ, धीरे धीरे करके संख्या आ रही है। और वहाँ पर संवत सत्रह सौ बाईस में श्री जी दीप बंदर पहुँचे हैं और दो वर्ष तक वहाँ रहते हैं। और इस दो वर्ष के बीच में बहुत सारी ऐसी घटना होती है कि जैसे एक बार क्या हुआ कि दीप बंदर के जो लोग चर्चा सुनने आने लग गए तो पूरे शहर में, मतलब दीप बंदर, बंदर मतलब होता है बंदरगाह, ठीक है, जहाँ जहाज़ों का आना जाना, सामान उतारना वगैरह होता है, जिसको हम पोर्ट कहते हैं ना बोलचाल में। तो वहाँ शहर में ये शोर मच गया कि कोई ऐसे ज्ञानी आए हैं जो इस तरह की बात करते हैं, क्योंकि शुरू में तो सुंदर साथ थे घर के, धीरे धीरे करके लोग आने लग गए। तो अब लोग जब आने लग गए तो चर्चा सुनने वाले बहुत सारे हैं, लेकिन कहते हैं अपने अंकुर माफक हिस्सा लिया सबन, सबने अपने अपने अंकुर के माफक। अब यहाँ क्योंकि सामूहिक रूप में कहा जा रहा है ना, तो इसका मतलब है कि अपने अपने संबंध के हिसाब से जो ब्रह्म सृष्टि है वो वैसा ही लाभ ले रही है, जो ईश्वर सृष्टि है वो अलग लाभ ले रही है, और जो जीव सृष्टि है वो अपने तरह से लाभ ले रही है। अब इसमें कुछ लोग सुंदर साथ में शामिल हो गए, और जो सुंदर साथ में शामिल हुए उसने दज्जाल के साथ, अज्ञानता माया के साथ में युद्ध किया। और अब माया ने भी अलग अलग रूप में परेशान करना, सताना शुरू किया। लेकिन जो सुंदर साथ हैं, क्या कह रहे हैं कि धक्का दिया बड़ा साथ को, माया ने सुंदर साथ को धक्का दिया। कैसे, आगे प्रसंग आएगा। लेकिन कह रहे पर जाको डग्या न ईमान, लेकिन सुंदर साथ कैसे, ईमान उनका नहीं डगमगाया, नहीं हिला, ईमान पर वो दृढ़ बने रहे। कह रहे सोई गिरोह मोमिन जाको हके दई पूरी पहचान, कि वास्तव में तो ब्रह्म सृष्टि वही है जिनको राज्य ने अपनी पूर्ण पहचान दी है, और जिनको राज्य की पूर्ण पहचान होती है वो कभी भी अपने दृढ़ विश्वास से इधर उधर नहीं हिलते, उस विश्वास पर बने रहते हैं।
अब यहाँ इन दो वर्षों के अंतराल में बहुत सारे सुंदर साथ आए। अब हुआ क्या, इसका दुष्परिणाम, दुष्परिणाम तो नहीं कह सकते खैर, कि वहाँ जो <coughs> चर्चा सुनने वा सुनाने वाले लोग थे पहले के, श्री जी के जाने से पहले भी वहाँ कोई ना कोई तो चर्चा करता होगा, है ना। तो वो जो पंडित थे उनके यहाँ जो श्रोता जाते थे वो श्रोता अब उन पंडितों के ही दुश्मन बन गए। कैसे? श्री जी से चर्चा सुनते थे, अखंड ब्रजरास की लीला के विषय में जान जाते थे और जाकर के उन पंडितों से सवाल करते थे। अब सोचिए कि हमने कल के प्रसंग में हरिजी व्यास की हालत देख ली, दो दिन पहले के प्रसंग में कांजी भट्ट की हालत देख ली, तो आपको लगता है कि तारतम्य ज्ञान के आधार पर पूछे गए प्रश्नों का जवाब कोई सामान्य व्यक्ति दे सकता होगा? नहीं। तो अब दुश्मन तो लगेगा ना कि सबके सामने मान लीजिए सवाल पूछ दिए कि आप बताइए इसका उत्तर दीजिए, तो क्या हो गया कि वो लोग अब अंदर ही अंदर कुढ़ने लग गए, चिढ़ने लग गए। तो उन्होंने क्या किया कि एक व्यक्ति को चुगलखोर बना करके, चुगलखोर मतलब शिकायतकर्ता बना करके वहाँ के फिरंगी के पास में भेज दिया। अच्छा, फिरंगी का तात्पर्य क्या है? अंग्रेज है ना, यूरोप देश का व्यक्ति। अब आपको आपके मन में आ रहा होगा कि दीप बंदर में फिरंगी कैसे? दीप बंदर का मतलब यह है कि वर्तमान में जिसको आप दमन और दीव के नाम से जानते हैं, है ना, इतना भूगोल जियोग्राफी तो पढ़ा होगा आपने, गुजरात में पड़ता है समुद्री किनारे में, तो जिसको हम दीव कहते हैं वही दीप बंदर है। अच्छा, दीप बंदर में पुर्तगाली जो लोग थे उन लोगों का शासन था उस समय, पुर्तगाल से आए हुए लोगों का, तो उसको फिरंगी कहा गया है वहाँ के शासक को। अब वो जो फिरंगी था वो वैसे भी बहाने ढूंढता रहता था हिंदुओं को परेशान करने का, तो उन पंडितों ने जो कथावाचक थे उन्होंने एक व्यक्ति को चुगलखोर बना करके तैयार किया और कहा कि एक व्यक्ति आया है शहर में, वो तुम्हारे देवताओं की अथवा तुम्हारे आराध्यों की निंदा किया करता है, हमारे देवी देवता की निंदा किया करता है। तो वो चुगलखोर गया, क्योंकि अब उसको भी तो था ना कि हमारे देवी देवता की निंदा कोई कैसे कर सकता है, तो गया। जब पहुंचा तो वहाँ एक व्यक्ति मिला। और व्यक्ति कौन? कि राज्य ने ही ब्रह्म सृष्टियों की रक्षा के लिए राज्य के जोश ने वह रूप धारण किया और चुगलखोर के मित्र के रूप में ही वो प्रस्तुत हुआ सामने और पूछा कि मित्र तुम कहाँ जा रहे हो? तो उस शख्स ने कहा कि मैं दरबार जा रहा हूँ। पूछा क्यों? तो कहते कि कोई साधु आया है और सुना है कि वो हमारे देवी देवताओं की निंदा किया करता है। तो उस मित्र बने हुए स्वरूप ने कहा कि अच्छा, तुमने उस निंदा को अपने कानों से सुना है या तुमने होते हुए देखा है? तो कहा नहीं, मैं तो मैंने तो देखा नहीं है, बस मुझे किसी ने कहा तो मैं आ गया। तो उस व्यक्ति फिर ये भी कहता है कि मैं तो उनको जानता भी नहीं, न मैंने अपने कानों से सुना। तो उस मित्र ने कहा कि देखो, तुम ऐसा काम कर रहे हो अपने आँखों से देखे बिना, अपने कानों से सुने बिना, और जिस फिरंगी के पास तुम जा रहे हो वो तो इतना जालिम है कि अगर तुमने सुना, तुम्हारी बात पर मान करके, विश्वास करके, अमल करके यदि उस फिरंगी ने साधु को कष्ट दिया, तकलीफ दी, यातना दी, तो उस पाप का भागीदार कौन होगा? और सोचो कि एक निरपराध साधु, क्योंकि अब उसको समझाना है तो ऐसे ही समझाना पड़ेगा, तो कह रहे हैं कि एक निरपराध जो साधु है उसकी हाय तुम्हें कहाँ ले जाएगी? हाय मतलब दुखद जो आवाज़ है वो। तो जैसे ये सुना तो सुन करके वो व्यक्ति सोचा कि हाँ, बात तुम्हारी तो सच है, तो जब तक मुझे प्रमाण नहीं मिलेगा तब तक मैं ऐसा नहीं करूँगा। ऐसा कह करके वो व्यक्ति अब वहाँ से वापस लौट गया, और जो राज्य का जोश इस रूप में आया था वो भी अब अदृश्य हो गया। लेकिन सुंदर साथ में इधर ये बात फैल चुकी थी कि पंडितों ने किसी व्यक्ति को चुगली करने के लिए पुर्तगाली फिरंगी राजा के पास, शासक के पास में भेज रखा है। अब जो, जो लोग चर्चा सुनने आते थे उनको लगा कि अब तो हमारी खैरियत नहीं, तो इसलिए बहुत सारे लोग भाग गए कि पता चला कि हम भी इनके यहाँ सुनने आते हैं तो हमें भी शायद दंडित करें। तो कह रहे हैं कोई शहर में छिप गए, कोई छिप गए, कोई कहे हम ना जावे इत, कोई तो कहने लगे कि कौन है ये, हम तो जाते नहीं, कहाँ पे हो रही है, इस तरह से अनजान बन करके बात करने लग गए। कोई <clears throat> समुद्र पार करके, समुद्र मतलब जहाँ पर जयराम भाई जी का घर है दीप बंदर में, मुझे कुछ समय पहले, मतलब आज से छः सात साल पहले वहाँ जाने का सौभाग्य प्राप्त हुआ था। तो जहाँ दीप बंदर जी का घर है उनके पास से, समुद्र के पास में ही है, और वहाँ से थोड़ी दूर पर एक टापू दिखाई पड़ता है। तो कुछ लोग भाग करके उस तरफ निकल गए ताकि वो ये कह सके कि हम तो उस समय वहाँ थे ही नहीं। अब क्या हुआ, कहते हैं श्री लालदास जी कि एक जयराम खड़ा रहा और इनके घर के लोग, बस कुछ लोग ही ईमान पे खड़े रहे, एक जयराम भाई जी और एक उनके परिवार के लोग, उनके अलावा और कोई भी दृढ़ रूप से विश्वास नहीं दिखा पाया। और ये तो दज्जाल की नज़र थी, अज्ञानता की नज़र थी कि एक बार, जैसे मैंने उस दिन कल की चर्चा में शायद हमने सुना था ना कि माया अच्छी है कि बुरी है, तो यहाँ जो दज्जाल है वो भी परखने के लिए है, सुंदर साथ की ईमान की परीक्षा, और ये साथ में कि कितना इस पर खरा उतर पाता है। अब जब सबको पता चल गया कि अच्छा ये तो मजाक हो गया हमारे साथ, कोई चुगली करने के लिए गया नहीं, तो धीरे धीरे करके लोग वापस आने लग गए। जब वापस आने लग गए तो वो अपनी बीतक हंस हंस के बता रहे हैं, क्योंकि शर्म छिपानी है ना। ये साइकोलॉजी क्या है कि खुद को शर्म लगे ना ऐसा काम, कोई आपको आपको शर्मिंदा करे इससे पहले आप खुद की बेइज्जती करवा लो तो आपको बेइज्जती कम महसूस होगी ना। इसी तरह से अब उन्होंने भी अपने विषय में कहने लगा कहने लग गए सब कि हम तो वहाँ चले गए थे, हमने तो ऐसा कह दिया था, हम तो कहने लग गए थे कि जानते ही नहीं हैं। किसी की ने कहा कि मैं तो कह रहा था कि मैं तो मुझे पता ही नहीं कि जयराम भाई कौन है, ठीक है, हमने हम तो कभी चर्चा सुनने गए ही नहीं। इस तरह से उन्होंने बहाने बनाए अपनी हंसी की। अब और बाद में भूल मानी और फिर श्री जी की चर्चा सुनने लग गए। अब ऐसा करते करते ये ऐसी घटना हुई एक, इसके बाद तो चर्चा का क्रम चलता ही गया, बहुत सारे लोगों की जागनी भी हुई। अब श्री जी ने सोचा कि दो साल होने वाले हैं, तो एक ही जगह पर यदि हम बने रहे, एक ही बंदरगाह पर ही दो दो साल तक अटकते रहे, ब्रह्म सृष्टियाँ तो कितनी सारी हैं, कहाँ कहाँ पर आई हैं, जागनी कैसे होगी, तो मुझे यहाँ से निकलना है। अब वो सोच रहे थे, इतने में क्या हुआ कि एक ऐसा कारज कारण बना, एक बहाना समझ लीजिए, कारज कारण का मतलब कि वहाँ अरब के लुटेरे समुद्री मार्ग से आते थे पहले और लोगों को लोगों का अपहरण करके किडनैप करके लेके जाते थे और फिरौती की रकम मांगते थे। अरबी लोग ऐसा ही करते थे पहले से ही, लूट मार ही उनका धंधा था। तो अरबी लुटेरों ने दीप बंदर में समुद्र के किनारे हमला करके बहुत सारे लोगों को बंधन में बना लिया, बंधक बना लिया। और उनमें से तेज कुंवर जी अथवा जिनको हम बाईजीराज जी के नाम से भी जानते हैं, बाईजी महारानी जी को भी बंधन में डाल दिया। अब क्या हुआ कि अब श्री जी को सुंदर साथ से अनुमति लेनी पड़ी, क्योंकि सिर्फ बाईजीराज जी नहीं थी, और भी सुंदर साथ थे, रूपाबाई, राधाबाई वगैरह भी थे। तो उन सब श्री जी ने कहा कि मुझे इनको छुड़ाने के लिए यहाँ से जाना ही पड़ेगा। अब दीप बंदर के सुंदर साथ के सामने और कोई उपाय नहीं था, तो फिर उन्होंने कहा कि जैसी आपकी मर्जी, वहाँ से विदा दी। अब सुंदर साथ को छुड़ाना है, लेकिन श्री जी को मोह तो है ही नहीं, वो तो सिर्फ बहाना था वहाँ से निकलने का, अन्यथा अब क्योंकि जैसे जब अहमदाबाद के जेल में बंद थे ना, कांजी भाई आए थे बचाने के लिए, लेकिन अब वहाँ तो माया पूरी देख चुके हैं, और जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि अब आगे माया का कोई भी बंधन उनको नहीं बांध सकती।
तो सुंदर साथ की जागनी को छोड़ करके वो किसी को छुड़ाने नहीं जाते, उनको पता है कि राज जी सबकी रक्षा कर रहे हैं, तो वो अपना कर्तव्य करते जाते हैं, बस उसी बहाने से अलग अलग जगह पे जाते हैं, जागनी करते रहते हैं। उसी क्रम में दीप बंदर से निकल करके श्री जी पहुँचे नवी पोर बंदर पाटन, ये जगह का नाम है। वहाँ गए, वहाँ देखा सुंदर साथ मिले नहीं। अब वहाँ से चल करके श्री जी पहुँचे कच्छ। कच्छ में पहुँचे तो थावर भाई नाम के एक सुंदर साथ थे, उन्होंने साथ दिया। फिर वहाँ से चल करके श्री जी पहुँचे मंडई। मंडई पहुँचे, वहाँ जा कर के सुंदर साथ का हाथ पकड़ा। हाथ पकड़ने का मतलब ज्ञान दृष्टि से उनको जागृत किया, चर्चा सुनाई। अब वहाँ मंडई में बहुत सारे सुंदर साथ रहते थे। कह रहे तहाँ खंडनी करके फिर जीवते किए सबको। जी, जिंदा करने का मतलब अज्ञानता की नींद में ऐसे सो रहे थे जैसे कोई मुर्दा हो। कयामत के निशान में आता है ना मुर्दे का कब्र से उठना ऐसा। तो उन सबको चर्चा के द्वारा खंडनी पूर्वक शब्द कह करके सुंदर साथ को जागृत किया और कहा, ए हाल तुम्हारा क्यों हुआ, रह के माया मोह, माया में रह करके आपकी अवस्था ऐसी कैसे हो गई। अब तो जागो दिन आइया, धाम चलने का, परम धाम चलने का दिन आ गया है। अब कहाँ लोग खेल देखने रहोगे माया माया, कब तक माया देखने के लिए रहोगे? ये माया तो कभी किसी की नहीं हुई है। एक काहू के रही है इनकी कौन प्रतीत, माया का तो भरोसा नहीं करना चाहिए। तुम इस माया को माया में लेकर के क्या करोगे? आप तो कोई सामान्य व्यक्ति भी नहीं, आपको तो तारतम्य ज्ञान मिला है, चतुर हो, प्रवीण हो। जैसा कि प्रकाश की वाणी में कहा ना, तुम सयाने मेरे साथ जी, जिन रहो विषय रस लाग, पाँव पकड़ कहे इंद्रावती, उठ खड़े रहो जाग। अब यहाँ पर भी <clears throat> Shri जी इसी तरह से सुंदर साथ को कह रहे हैं कि आपको यहाँ से जाग करके अपनी सुरता को परमधाम लेके चलना है, उस घर को देखना है और ये देखना है कि राज जी ने हमें क्या बताया है, हम हमारा मूल तन कौन से भौम पे है और हम यहाँ पर क्यों आए थे। इस तरह से सुंदर साथ को झकझोर करके एक ही दिन वहाँ पर रहे और वहाँ पर मतलब मंडई में वहाँ एक दिन रह करके श्री जी पहुँचे कपैया। कपैया में हरवंश ठाकुर रहते थे। हरवंश ठाकुर इनके भाई हैं, लेकिन ये नहीं देख रहे हैं कि लौकिक रिश्ते में मेरा बड़ा भाई है, सबको सुंदर साथ के नाते से देख रहे हैं और उस हिसाब से देख रहे हैं कि ये तारतम्य ज्ञान लेने के बावजूद भी माया में फंसे हुए हैं। तो हरवंश ठाकुर के परिवार के बीच में उन्होंने चर्चा की, चर्चा करी तिनके घरों कहे खंडनी के वचन, वहाँ भी खंडनी कर रहे हैं। और उसके बाद उनको चर्चा सुना करके जागृत करके बिहारी जी का दर्शन करने के लिए भेजा कि जा कर के दर्शन कीजिए, क्योंकि गादी पर तो वही बैठे थे। वहाँ से फिर कपैया से पहुँचे भोजनगर। भोजनगर कौन सी जगह याद है ना?
देवचंद्र जी पहुँचे थे हरिदास जी के यहाँ, तो वही भोजनगर है। भोजनगर पहुँचे तो किसके घर पहुँचे? वृंदावन जी के। वृंदावन कौन है? हरिदास जी के बेटे। तो उनके वहाँ पहुँचे, मिलाप हुआ। अब वैसे देखा जाए तो गुरु भाई हैं एक दृष्टि से देखा जाए तो, क्योंकि उन्होंने भी श्री देवचंद्र जी से तारतम्य लिया, लेकिन ये तो लौकिक संबंध निभाने के लिए तो गए ही नहीं थे। उन्होंने श्री जी का बहुत ही सम्मान किया, भोग लगाया। उसके बाद में अब श्री जी चर्चा करने लगे। वहाँ पर भी कह रहे हैं खंडनी के कहे वचन सुख पाया तीन से। खंडनी सुनने पर दुख होता है कि सुख होता है? वैसे सामान्य व्यक्ति को तो दुख होता है, लेकिन सुंदर साथ को सुख हो रहा है कि कोई तो हमें हितैषी है हमारा जो जगा रहा है। क्योंकि कोई आपके मुंह पर कड़वा कौन बोल सकता है? जो आपका हितैषी होगा। वरना लोग क्या करते हैं, आपके सामने अच्छी अच्छी बात करने करेंगे और पीठ पीछे जा कर के आपकी बुराई करने लगेंगे। ठीक, तो इसीलिए अब सुंदर साथ को सुख हो रहा है कि परम धाम की चर्चा हमें सुनने को मिल रही है। अब मन में जो भी माया की मलिनता थी वो सारी हट गई। उसके बाद अब श्री जी पहुँचे नलिया। नलिया रहे थोड़े समय के लिए, उसके बाद में पहुँचे ठट्ठा नगर। दो चीज़ है, एक है बंदर, एक है नगर। तो बीतक में जहाँ जहाँ भी बंदर शब्द आए, जैसे लाठी बंदर है, दीप बंदर है, अब्बासी बंदर है, मस्कत बंदर है, तो ये वो जगह है जो समुंदर के किनारे नावों से, जहाज से जिनमें आना जाना या व्यापार लगा रहे थे, वो वो स्थान है। और नगर वो है जो उसके बाद जो शहरी इलाका है वो। तो ठट्ठा नगर पहुँचे, वहाँ नाथा से, नाथा जोशी नाम था उनका, उनसे मुलाकात की। अब मिलते ही उनको सुख हुआ, खुशी हुई कि श्री जी साहब आए हैं। अब बात करने लग गए, सोच रहे कि हमारा कौन सा भाग्य है, हमारे सौभाग्य से श्री जी साहब यहाँ पर पहुँचे हैं। अब यहाँ तक की बीतक थी दीप बंदर से लेकर के ठट्ठा नगर की। अब आगे ठट्ठा नगर की बीतक बहुत ही विशेष बीतक है जो आगे बताने जा रहे हैं। अब श्री जी जब ठट्ठा नगर में पहुँचे तो वहाँ, जैसा कि मैंने पहले ही कहा, नाथा जोशी मिले। वहाँ दस बारह दिन तक रहे ठट्ठा नगर में नाथा जोशी के साथ में, कुछ लोगों से मिले भी होंगे, जो भी किया होगा। दस बारह दिन रह करके श्री जी पहुँचे लाठी बंदर, बंदरगाह में पहुँचे। और अब वहाँ एक व्यक्ति मिले, उनका नाम था विश्वनाथ भट्ट। और विश्वनाथ भट्ट के साथ मिले, उनकी एक दुकान थी। लौकिक नाते से कि ये श्री देवचंद्र जी के शिष्य हैं ऐसा समझ करके उन्होंने पहचान की, सम्मान किया। और लाठी बंदर से वो नाव पर चढ़े श्री जी कि आगे जाना है अब जागने के क्रम में। तो नाव में बैठे हुए हैं। सत्रह दिन में क्या हुआ, क्योंकि नाव में लंबी लंबी यात्रा होती थी ना पहले, हवा उल्टे दिशा में चलने लग गई। तो क्योंकि जैसा कि हमने दो तीन दिन पहले दो दिन पहले की चर्चा में भी सुना था, जब श्री जी के खेताबाई जाने का प्रसंग था कि हवा के वजह से, हवा के पाल में टकराने की वजह से जो दबाव बनता था, जो धक्का लगता था, उससे नाव चलाया करते थे। तो जब नाव उल्टा चलेगा तो क्या होगा, वापस आएंगे जहाँ से चले थे वहाँ। तो श्री जी चले हैं लाठी बंदर से, नाव में बैठे तो सत्रह दिन तक चलने के बाद में जो तूफान आया है तो वापस लौट करके श्री जी लाठी बंदर ही पहुँचे। तो अब श्री जी के मन में आया कि शायद यहाँ पर कोई ब्रह्म सृष्टि ऐसी है जिनकी जागनी होना बाकी है, इसलिए राज्य का हुक्म नहीं हुआ आगे जाने का, यहाँ शायद किसी की जागनी होनी है। तो अब लाठी बंदर से चल करके श्री जी आए ठट्ठे में, नाथा जोशी से मुलाकात हुई, नाथा जोशी के संगत में बंधन से मुलाकात हुई, वो अपने घर में लेकर के गए। फिर जिंदा दास जी और ठकुरी बाई से श्री जी मिले और वहाँ श्री जी की चर्चा होने लग गई। जब चर्चा होने लग गई, जब जोश में चर्चा होती है, कहते हैं वहाँ जो चर्चा सुनने आते हैं जाके धनिये पकड़े हाथ, फिर से चौपाई आई कि चर्चा सुनने के लिए कौन आते हैं। अब यहाँ पूरे शहर में ये बात फैल गई कि कोई साधु ठट्ठा नगर में आए हैं और जो कोई साध ए सुने करने आवे दीदार, जो सुनता है वो श्री जी के दर्शन के लिए आता है और जब चर्चा सुनता है तो बहुत ही प्रसन्न होता है और फिर परमात्मा का शुक्रिया अदा करता है, धन्यवाद देता है कि हे परमात्मा, आपकी कृपा से हमें ऐसी चर्चा सुनने का अवसर प्राप्त हुआ। अब इसी क्रम में वहाँ एक साधु रहा करते थे, उनका नाम था चिंतामणि। तो चिंतामणि जी कबीर पंथ के आचार्य थे, उस समय के गादीपति। तो श्री जी को किसी ने कहा कि एक चिंतामणि जी नाम के व्यक्ति हैं, उनके हजार शिष्य हैं जो साथ में चलने वाले हैं। वैसे तो गृहस्थी शिष्य भी बहुत सारे होंगे, लेकिन साथ में चलने वाले जो शिष्य हैं हजार शिष्य, तो उनसे एक बार मुलाकात करनी चाहिए। तो श्री जी ने कहा ठीक है, गए, मुलाकात की। तो चिंतामणि जी ने कहा कि आप कहाँ से आए हैं, आपको हमसे कौन कैसी बात करनी है, आप हमारे साथ चर्चा सुनने के लिए आए हैं हमसे या सुनाने के लिए आए हैं? यदि आप कुछ देना चाहते हैं, देखिए उनके अंदर विनम्रता है, नहीं तो कोई भी व्यक्ति जो इतना बड़ा गादीपति हो वो सुनने के लिए राजी थोड़ी होता। लेकिन उन्होंने कहा कि यदि आप हमें कुछ सुनाने के लिए आए हैं तो आप हमें दीजिए, और यदि आप हमसे कुछ लेना चाहते हैं तो आप बताइए कि आप हमसे क्या लेना चाहते हैं। आप चाहें तो मैं आपको चतुर्भुज का भी अनुभव करा सकता हूँ, दर्शन करा सकता हूँ विष्णु जी का। आप चाहें तो मैं ज्योति स्वरूप का दर्शन करा सकता हूँ। शेष साई के सहस्त्र अर्थात हजार फनों का मैं अनुभव करा सकता हूँ, या फिर आपको मैं झिलमिल ज्योति अनहद इत्यादि का भी अनुभव करा सकता हूँ। और यदि नहीं तो फिर आप हमें बताइए जो आपके पास है। तो श्री जी ने कहा कि हम तो आपसे लेने आए हैं, कुछ सुनने आए हैं, सीखने आए हैं। आप हमें हमें मार्गदर्शन दीजिए, आप हमारे दिल को ज्ञान के प्रकाश से प्रकाशित कीजिए। तो अब वहाँ एक साखी पर चर्चा होने लग गई, जो साखी थी कमाल की। कमाल की साखी मतलब कबीर जी के दो संतान मानी जाती है, एक कमाल और एक कमाली। दोनों के नाम से बहुत सारी साखियाँ प्रसिद्ध है। उनमें से एक साखी थी कि कह्या कौड़ी ते हीरा भया, हीरा ते भया लाल, आधा भक्त कबीर है पूरा भक्त कमाल। अब इसका अर्थ क्या लगाया कि देखो कौड़ी से हीरा हुआ, हीरा से लाल हुआ। इसका तात्पर्य कि जो कौड़ी है उसकी कोई कीमत नहीं होती है। तो कबीर जी के जो माता पिता हैं वो अध्यात्म के क्षेत्र में उनकी कोई कीमत नहीं है, वो तो सामान्य व्यक्ति की तरह है, तो वो कौड़ी की तरह है। उनके पुत्र जो कबीर हैं वो हीरे की तरह हैं, बहुत ही मूल्यवान है। और उनका भी जो पुत्र है जो हीरे से हुआ है, मतलब कबीर जैसे हुआ है, वो तो लाल की तरह है। लाल मतलब ऐसा जवाहरात, ऐसा जवेर जो हीरे से भी अधिक कीमत कीमती हो। और फिर कह रहे हैं कि कबीर जी जो है वो आधे भक्त हैं और कमाल पूरा भक्त है। तो श्री जी ने कहा कि तब श्री जी ने कहा तुम क्या जानो कबीर, तुम जो आधा भक्त इनको कहा, जो चित्त नहीं तुम धीर। आपका चित्त स्थिर नहीं है, नहीं तो आप कबीर जी को आधा भक्त और कमाल को पूरा भक्त कहने की बात भी मन में नहीं लाते। इससे आपकी अवस्था का पता चल जाता है।
कहते हैं कहाँ मजल कबीर की, कि कबीर जी की पहुंच कहाँ तक थी, और केती अकल कमाल, और कमाल की बुद्धि कैसी। तौल देखो दोनों को किनका कैसा हाल, कि दोनों के बीच में कम से कम तुलना हो तो ढंग से हो, पता तो चले कि किसकी अवस्था कैसी है। अब ये दृष्टांत जो है कबीर जी और कमाल का, वो कहाँ से आया, वो दृष्टांत मैं आपके बीच में रखता हूँ, फिर आपको पता चलेगा कि आधा भक्त और पूरा भक्त कबीर जी और कमाल कैसे है। कहा जाता है कि एक बार <clears throat> कमाल एक जो पाठशाला में पढ़ा करते थे, तो वहाँ एक राजकुमार से <clears throat> उनकी मित्रता हो गई थी। एक दिन राजकुमार ने कहा कि चलो आखेट पे चलते हैं, आखेट मतलब शिकार पे। कमाल ने कहा कि देखो मैं नहीं जा सकता तुम्हारे साथ। बोले क्यों नहीं जा सकते? तो कहते हैं कि मैं तो एक गरीब घर का लड़का हूँ और मेरे यहाँ तो न घोड़े इत्यादि हैं, न हथियार है, न तुम्हारे साथ चलने लायक वस्त्र इत्यादि है, कुछ नहीं है। राजकुमार ने सोचा कि राजकुमार का मित्र गरीब कैसे रहे, तो उसने खुले दिल से अपने लोगों को कहा कि इनके घर में धन धान्य सब ले जा करके भर दो। तो राजकुमार के लोगों ने कबीर जी के घर में ले जा करके धन रख दिया, सोना चांदी जवाहरात इत्यादि <clears throat> बहुमूल्य पदार्थ रख दिए। तो अब शाम के समय में जब कबीर जी आए तो घर के लोग तो खुश कि घर में चलो ढंग का धन आया है, क्योंकि इतना तो हमने कभी जीवन में नहीं देखा था और जीवन भर कमा भी नहीं पाते। लेकिन कबीर जी आए तो उन्होंने कहा कि ये सब क्या है? कहने लगे कि इस तरह से राजा के वहाँ से आया है। तो उन्होंने कहा कि ये क्यों रखा, इससे हमारे हमारा क्या प्रयोजन, क्या लाभ? कबीर जी का तो कथन है, एक, एक बहुत ही प्रसिद्ध कहावत है, कहते हैं कि साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूं साधु ना भूखा जाए। कबीर जी कहते हैं मुझे बहुत ज़्यादा की लालसा नहीं है, सिर्फ इतना ही चाहिए कि मैं भी भूखा ना रहूं, मतलब मेरा भी पेट भर जाए और कोई साधु आए तो उसका भी गुजारा चल जाए। उसके अलावा जो कुछ भी है वो सब तो सिर्फ तृष्णा है और तृष्णा नहीं चाहिए, माया नहीं चाहिए। तो अब ऐसी विचारधारा वाले कबीर जी के सामने जब धन दिखा तो उन्होंने कहा कि नहीं, इस घर में या तो ये धन रहेगा या फिर मैं रहूँगा। ऐसा कह कर के कबीर जी ने जब धमकी दी तो फिर कमाल ने सोचा, आज के बेटे होते तो कहते पापा आप जाओ, मुझे तो इस धन से लेना देना है, आप हमारा क्या कर लेंगे, आप हमारी लाइफ स्टाइल को कैसा बना रहे हैं, हमें तो ये धन चाहिए। लेकिन कमाल के अंदर इतनी अच्छाई तो चलो उस समय थी, उसने कहा कि ठीक है, इस घर में आप ही रहेंगे, ये धन नहीं रहेगा। तो अब क्या करते, उसका फेंकना जलाना तो सॉल्यूशन नहीं था, तो उन्होंने गांव वालों को बुला करके बांटना शुरू कर दिया कमाल ने। अब गांव वाले क्या सोच रहे हैं, क्योंकि गांव वाले, अब कोई भी व्यक्ति है वो रिजल्ट देखता है कि क्या हो रहा है, इसके आगे पीछे का कारण नहीं पता। गांव वालों के मन में आया कि देखो कबीर जी बहुत गरीब होने का दिखावा करते थे, भगत होने का दिखावा करते थे, लेकिन इन्होंने तो धन संपत्ति इस तरह से कब्जा करके अथवा छिपा करके रखा हुआ था। और देखो कमाल कैसा है कि वैसे तो उम्र में कम है लेकिन कमाल तो बांट रहा है। तो उनकी नज़र में कौन बड़ा हुआ? कमाल। तो इसलिए लोगों ने कमाल को पूरा भक्त और कबीर जी को आधा भक्त कहना शुरू किया, जबकि इसका भाव क्या है कि कबीर जी आधे भक्त हैं माया के। आधे भक्त का मतलब शरीर उनका माया का है, भोजन इत्यादि की व्यवस्था सारी करनी पड़ती है, तो जब तक जीवित है तब तक माया तो है ही शरीर में, इस वजह से उनको आधा भक्त कहा गया। और कमाल जो है वो माया का पूरा भक्त है, उसको <coughs> परमात्मा से अध्यात्म से कोई इतना लेना देना नहीं है, कोई इतनी पहचान भी नहीं है। तो श्री जी ने कहा कि तौल देखो दोनों को, किनका कैसा हाल, दोनों के बीच में कोई तुलना हो ही नहीं सकती। सोचिए कि कबीर जी की पहुंच इतनी है कि वो ब्रह्म सृष्टियों की प्रेम लीला तक का संकेत कर देते हैं और कहते हैं जा घर में अबला बसे बहे प्रेम के पूर, कहे कबीर सुनो भाई साधु वह घर हमसे दूर। कि वह घर <coughs> जहाँ प्रेम का प्रवाह बह रहा है वो घर हमसे भी दूर है, लेकिन ये है कि वहाँ पर अंगनाएं ब्रह्म सृष्टियाँ रहा करती हैं और ब्रह्म के साथ में वहाँ आनंद की लीला होती है। और दूरी कितनी? नौ लाख कोस की दूरी बताई, क्योंकि कबीर जी की पहुँच तो अक्षर तक की है ना, अक्षर की पंचवासना में, तो अक्षरधाम से परम धाम तक की दूरी उन्होंने बताई कि नौ लाख कोस की दूरी है और वहाँ पर ब्रह्म सृष्टि है, वहाँ पर ब्रह्म है, वहाँ प्रेम की लीला होती है। और फिर उन्होंने प्रेममयी ध्यान के विषय में भी बताया। एक उदाहरण आपने सुना होगा, बहुत सारे लोगों ने कबीर जी की वाणी सुनी होगी। कबीर जी की वाणी बहुत अटपटी होती। एक वाणी आती है <coughs> कि कबीर जी की उल्टी वाणी बरसे कंबल भीगे पानी। सुना होगा। बरसता क्या है? पानी। भीगता क्या है? कंबल। लेकिन कबीर जी उल्टा कह रहे हैं कि कबीर जी की उल्टी वाणी बरसे कंबल भीगे पानी, संभव नहीं है ना। लेकिन इसमें उन्होंने ध्यान की बहुत ही गहरी बात बताई है।
<coughs> कि जब व्यक्ति ध्यान करता है, विशेष रूप से जब प्रेममयी चितवनी करता है, तो एक तो हो गया योग मुद्रा है ना, उस दिन दो तीन दिन पहले भी मैंने दिखाया था, ऐसे करके बैठते हैं ध्यान में। अच्छा, कुछ लोग प्रेममयी जब ध्यान करते हैं, शरीर भाव से ऊपर उठने के लिए जब हृदय में प्रेम भाव लाते हैं, अंगना भाव लाते हैं, तो वो क्या करते हैं, ये एक हाथ के ऊपर दूसरा हाथ रखते हैं और ये यहाँ गोदी में अपना हाथ रखते हैं और ध्यान में बैठ जाते हैं। अब जब प्रेममयी चितवनी में आत्मा परमात्मा के प्रेम में डूब जाती है, प्रेम से उस प्रेम तक पहुंचने से पहले जो विरह आता है परमात्मा के प्रति, तो उस विरह में जो आंखों से आंसुओं की धारा बहती है, अश्रु धारा बहती है, उसको कहा गया बरसे कमल। <coughs> पुराने समय में आपने देखा होगा कि व और ब में भेद नहीं करते थे। जैसे शुद्ध शब्द होता है Veda, लेकिन हम Veda कहते हैं बार बार, है ना। वाणी की जगह पर हम बानी कहते हैं या बाणी कहते हैं, ठीक है। इसी तरह से <coughs> य को ज कहते हैं तो यमुना को जमुना जी कहते हैं, है ना। योगी को जोगी कहते हैं, योग को जोग कहते हैं, इसी तरह से। तो शुद्ध शब्द है कंवल बरसना। आंखों को नेत्र कंवल कहते हैं, नेत्र कमल, ठीक है। तो उसका अपभ्रंश रूप है कंवल, और बोलचाल में कंबल कह दिया गया। और पाणी कहते हैं हाथ को, संस्कृत में <coughs> पाणी का तात्पर्य हाथ होता है। जैसे विष्णु भगवान के हाथ में चक्र है तो उनको चक्र पाणी कहा जाता है, शिव जी के हाथ में त्रिशूल है तो उनको शूल पाणी कहा जाता है। जब विवाह होता है तो लड़की का हाथ लड़के के हाथ में जो जिम्मेदारी दी जाती है तो उसको पाणी ग्रहण बोलते हैं। वो पानी ग्रहण नहीं होता है, पाणी ग्रहण मतलब हाथ देना, ठीक है। तो इसका मतलब यह है पाणी का तात्पर्य हाथ होता है। तो जब नेत्र कंवल बरसते हैं तो पानी भीग जाती है, तो इसका मतलब हो गया कंबल बरसना और पानी भीग जाना। अब ये कबीर जी ने ध्यान की बहुत ही गहन बात की है, इसमें प्रेममय चितवनी की बात की है। तो सोचे कि जो कबीर की पहुंच यहाँ तक है उनको आधा भक्त कहना, और कमाल जिसको कुछ अध्यात्म का अता पता नहीं उसको पूरा भक्त कहना, ये कहाँ तक न्यायोचित था। तो श्री जी ने कह दिया कि बिन पहचाने बोलत ना ही तुम सराफ। सराफ मतलब जोहरी है ना, सराफ सराफा बाजार होता है ना। जोहरी क्यों कहा है चिंतामणि जी को? क्योंकि इससे पहले उन्होंने जवाहरत्नों का दृष्टांत दिया था ना कि एक कौड़ी है, एक हीरा है, एक लाल है। तो श्री जी ने कहा कि आप अच्छे जोहरी नहीं हो, आपको तो पहचान ही नहीं है कि कौन कौड़ी है, कौन हीरा है, कौन मोती है, कौन को क्या है।
कहाँ कबीर कहाँ कमाल, विचार देखो आप। आप विचार करके तो देखिए कि कबीर जी और कमाल जी कहाँ कहाँ पहुँचे दोनों की। फिर उन्होंने क्या किया कि एक कबीर जी के कीर्तन को सुनाया वहाँ पर और उसका अर्थ करके बताया। वो कीर्तन क्या था कि एक पलक ते गंग जो निकसी, हो गई चहुदिस पानी, वही पानी दो पर्वत ढांपे, दरिया लहर समानी। उड़ी मक्खी तरवर चढ़ बैठी, बोले अमृतवाणी, वह मक्खी के मक्खा नाही, बिन पानी गर्भानी। तीन गर्भे गुण तीनों जाए, वह तो पुरुष अकेला, कहे कबीर या पद को बूझे, सो Satguru मैं चेला। कबीर जी ने सृष्टि की रचना से लेकर के इस खेल के बनने के कारण तक के विषय में बताया, धर्म ग्रंथों के विषय में सारा बताया इन तीन दो उसके दोहे के अंदर, एक साखी के अंदर। अब इस कीर्तन का भाव क्या है, एक एक शब्द को ध्यान में देते जाएगा, समझ में आती जाएगी बात कि <clears throat> एक पलक ते गंग जो निकसी हो गई चहुदिस पानी। एक पलक से गंगा निकली, शाब्दिक अर्थ। एक पलक मतलब जो चिदघन स्वरूप राज्य हैं उनके हृदय में अपने स्वरूप की पहचान कराने की इच्छा उत्पन्न हो गई और चारों तरफ, क्योंकि राज्य ने सबसे पहले खेल दिखाने की बात दिल में ली ना, तो क्या हुआ, पहले लई हक के दिल में, पीछे आई माहे नूर, ता पीछे हादी रूहन में ए यों कर हुआ जहूर। सबसे पहले राज्य ने दिल में लिया तो चारों तरफ अब फरामोशी का पर्दा छाया। अब सारे परम धाम में कोई लीला हो रही है नहीं, क्योंकि ब्रह्म सृष्टियाँ भी इस खेल में है, अक्षर भी इस खेल में है। तो क्या हुआ, चारों ओर पानी छा गया फरामोशी रूपी। और क्या कह रहे हैं, वही पानी दो पर्वत ढांपे दरिया लहर समानी। अब उस फरामोशी रूपी पानी में दो पर्वत ढक गए। एक पर्वत है सत अंग, राज्य का सत अंग कौन है, अक्षर ब्रह्म, और दूसरा है आनंद अंग। तो दोनों पर्वत ढक गए, अर्थात दोनों के ऊपर फरामोशी का पर्दा छा गया। अब <clears throat> उड़ मक्खी तरवर चढ़ बैठी, बोलत अमृतवाणी। अब इस सृष्टि को कहा गया तरुवर। तरुवर कहते हैं पेड़ को, और इस संसार को तो उल्टे पेड़ की संज्ञा दी है कि ये संसार कैसा पेड़ है, उल्टा पेड़ है। ऊर्ध्व मूलम अधः शाखम, ऐसा कह करके वर्णित किया गया है कि ऊर्ध्व मूलम मतलब मूल अर्थात जड़ें उसकी ऊपर की ओर है और शाखाएं डालियां उसकी नीचे की तरफ है। इसी तरह से वाणी में कहा वैराट का फेर उल्टा, मूल है आकाश, डारें पसरी पाताल में। डारें मतलब डालियां कहाँ फैली हुई, नीचे पाताल की तरफ, ठीक। तो इस तरह से ये जो संसार रूपी तरुवर है, वृक्ष है, इसमें एक मक्खी आई, परमात्मा के हुक्म रूपी मक्खी, और उसने क्या किया, बोलत अमृत वाणी, उसने अमृत वाणी बोला, अर्थात धर्म ग्रंथों में साक्षियां लिखवाई कि परब्रह्म आने वाला है। <clears throat> वह मक्खी के मक्खा नहीं बिन पानी गर्भानी, और वो जो मक्खी है परमात्मा के हुक्म रूपी, उस हुक्म रूपी शक्ति का और कोई मालिक नहीं है, क्योंकि परमात्मा का हुक्म मतलब परमात्मा का ही स्वरूप माना जाता है, तो उसका कौन मालिक हो सकता है, तो उसका कोई मक्खा नहीं है, कोई मालिक नहीं है। और बिन पानी गर्भानी, और इस सृष्टि को एक शब्द प्रयोग किया जाता है, इसको कहा जाता है हिरण्य गर्भ। और हिरण्य गर्भ ऐसा कि बिना पानी के, ठीक है, ऐसा नहीं जैसे सामान्य रूप से इस संसार में स्त्री और पुरुष के संयोग से गर्भ रह जाता है, लेकिन ये जो हिरण्य गर्भ है जहाँ ये सृष्टि बनी है, तो ये किसी तरह से ऐसा वाला पानी नहीं है। कहने को गर्भ है लेकिन लौकिक भाव से जो गर्भ समझा जाता है वैसा गर्भ नहीं है। और इस गर्भ में, इस हिरण्य गर्भ में कौन आया, कह रहे तीन गर्भे गुण तीनों जाए, तीन गुणों की उत्पत्ति हुई, सतोगुण, रजोगुण और तमोगुण, और इस तीन गुण से सृष्टि बनी। तो ये सृष्टि का रहस्य इसमें है कि तीन गुण से सृष्टि कैसे बनी। सत्व रज तमसम साम्य अवस्था प्रकृति, सत रज और तम की साम्य अवस्था को तीनों को प्रकृति कहते हैं। प्रकृति से महतत्व की उत्पत्ति हुई, महतत्व से अहंकार की उत्पत्ति हुई, अहंकार से पंच तन्मात्राओं की उत्पत्ति हुई और उनसे पांच तत्व आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी की उत्पत्ति हुई। फिर पृथ्वी में समय जब बीतता गया तो इसमें <clears throat> औषधियों की, अन्नों की उत्पत्ति हुई। फिर परब्रह्म की इच्छा से सबसे पहले सांकल्पिक सृष्टि बनी, फिर सांसिद्धिक सृष्टि बनी, उसके बाद फिर जो मैथुनिक सृष्टि में अंडज, पिंडज, उद्भिज और स्वेदज, ऐसी सृष्टि का क्रम आगे बढ़ा। अब इस सृष्टि में तीनों गुण आ गए, लेकिन कहते हैं वह तो पुरुष अकेला, लेकिन जो परब्रह्म है वह तो अकेला है, अलग है, एक है। कहे कबीर या पद को बूझे सो Satguru में चला। कबीर जी कह रहे हैं कि जो इस पद के रहस्य को समझेगा वो मेरा भी Satguru होगा और मैं उनका चेला रहूँगा। जब श्री जी ने इसके विषय में कहा तो तुरंत <clears throat> Chintamani जी ने कहा कि देखो, ये मेरे गुरु जी ने कहा था कि जो इसका रहस्य खोल देगा वही वास्तव में सच्चा Satguru होगा। कहते हैं मैं तुमसे कहता था जो शब्द आगे चलत अपने सेवकों से कही वह शख्स पहुंचा इत। अपने सेवकों से चिंतामणि जी ने कहा कि इस दोहे में अथवा इस कीर्तन में जिस व्यक्ति के विषय में संकेत किया गया है वह शख्स अब आ गए हैं और यही वो शख्स हैं। अब इतनी मुलाकात करके <clears throat> श्री जी साहब तो उठ गए, उठ करके अपने निवास स्थान में जहाँ वो ठहरे हुए थे तो वहाँ चले गए। अब एक दिन उसके कुछ दिन के बाद में श्री जी पहुँचे कल्लू मिश्र के वहाँ, ठीक है, और वहाँ जा कर के चर्चा की, लेकिन देखा कि यहाँ पर तो ईमान इतना है नहीं, कच्चा ईमान है। अब उधर क्या हुआ कि चिंतामणि जी के मन में अब आग लग गई है कि वो कौन थे, जिज्ञासा हुई कि मुझे उनसे मिलना है, अब आगे भी तो जानना है, अभी तो सिर्फ बताया कि ये वो शख्स हैं, अब उनसे जानना क्या है। तो चिंतामणि जी अब पूछते फिर रहे हैं कि उन साधुओं साधु का ठौर कहाँ है, स्थान कहाँ है। अब पूछते पूछते कल्लू मिश्र के घर में पहुँचे। अब कल्लू मिश्र के वहाँ तो एक दिन के लिए गए थे, तो मिश्र जी ने बताया कि वो तो नाथा जोशी के घर पे रहते हैं। नाथा जोशी के घर में पहुँचे तो देखा कि सुंदर साथ के बीच में श्री जी बैठे हुए हैं और <clears throat> चर्चा कर रहे हैं। तो चर्चा के वक्त में चिंतामणि जी गए, श्री जी के चरणों में प्रणाम किया। सोचिए, हजार शिष्य का गुरु है, लेकिन श्री जी के चरणों में वो प्रणाम कर रहे हैं, ये विनम्रता है उनकी। अब अपने साथी संगियों के साथ में श्री जी की वो चर्चा सुनने लग गए। अब क्या हो गया कि उनके शिष्यों के बीच में खलबली मच गई कि हमारे गुरु तो किसी और के पैर छू रहे हैं, किसी और को प्रणाम कर रहे हैं, किसी और की चर्चा सुन रहे हैं। ये स्वाभाविक है कि शिष्यों में ये चीज़ होना स्वाभाविक है, क्योंकि शिष्यों को तो क्या लगता है अपने गुरु के प्रति श्रद्धा होती है, और श्रद्धा भी कैसी, अंधश्रद्धा, अंधे की तरह कि हमारे गुरु ही सब कुछ हैं। और गुरु ने जब सत्य स्वीकार कर लिया, शिष्य को लगा कि हमारा तो जीवन बर्बाद हो गया, हम तो किसके पीछे आए थे, हम जिसके पीछे आए थे वो किसी और के पीछे जा रहा है। तो जो कुछ समझदार शिष्य थे उन्होंने सोचा कि हमारे गुरु जिसके पीछे हम भी उसके पीछे हो लेते हैं। तो ये आपस में खलबली मची हुई है। तो ऐसे क्या हो गया कि दो तीन दिन हो गए, चर्चा <clears throat> सुना रहे हैं श्री जी, धीरे धीरे राज्य के स्वरूप की पहचान होते जा रही है। लेकिन इसी बीच में अब श्री जी ने एक दिन चिंतामणि जी की खंडनी कर दी। जब खंडनी की तो चिंतामणि जी को थोड़ी शर्म आई कि मेरे शिष्यों के बीच में थोड़ी तो इज्जत रख देते कम से कम, क्योंकि थोड़ा लगता है। तो चिंतामणि जी ने श्री जी को एकांत में कहा कि श्री जी साहब, आपकी सारी बातें सच है, लेकिन आप कृपया मेरे जो शिष्य रहे हैं उनके बीच में मेरी थोड़ी इज्जत रख दीजिएगा, मुझे थोड़ी शर्म आएगी। तो अगर एकांत में आप कुछ भी कहें, आप मारपीट जो जो कुछ भी करें तो मुझे स्वीकार है, लेकिन कृपया दूसरे लोगों के बीच में कह रहे हैं एकांत मोसो कहो जानो तैसी खंडनी, जैसी खंडनी आप करना चाहते हैं वैसी कीजिए, लेकिन मेरे सेवकों के आगे थोड़ा सा थोड़ी मेरी शर्म रख दीजिएगा। तब कहते हैं तब राजे कहा इनसो कहा तुम्हारी क्यों ना राखे शर्म, हम आपकी इज्जत क्यों नहीं रखेंगे भला, हम तो रखेंगे। जो भी हम आपको कहेंगे वो पर्दे की ओट में कहेंगे, जो सुन रहा होगा सिर्फ उसी को पता चलेगा कि कौन सी बात हो रही है। अब सब लोग तो अपने घर में चले गए। रात को एक कीर्तन प्रकरण का अवतरण हो गया। वो प्रकरण की चौपाई है, सुनो रे सत के बंजारे, एक बात कहूँ समझाई, या फंदबाजी रची माया की, तामे सब कोई रहा उलझाई। सत के बंजारे मतलब सत्य का व्यापार करने वाले लोग। व्यापार मतलब व्यवहार, ठीक है। व्यापार का मतलब सिर्फ बेचना खरीदना नहीं होता है। सत्य का व्यापार मतलब सत्य का व्यवहार करने वाले लोग, सत्य की बात कहने वाले, सुनने सुनाने वाले लोगों, आप सुनो। <clears throat> ये जो माया का फंदा है, या फंदबाजी रची माया की, ये जो माया का फंदा है, ये इसने ऐसा रच रखा है कि यहाँ हर कोई फंस जाता है, उलझ जाता है। ऐसा नहीं कि एक बच रहा है और दूसरा उलझ रहा है, हर कोई फंस रहा है। जैसे किसी साधु ने कहा कि काजल की काली कोठरी में काहो सयानो जाए, एक लीक काजल की लागी है पे लागी है। मान लीजिए काजल की कोठरी हो, उसमें नीचे फर्श, छत, दीवार, दरवाजे, खिड़कियां सारी काजल की बनी हुई हो, तो क्या ये संभव है कि आप कमरे के अंदर जाएं और बाहर आए तो काली कहीं नहीं लगी हो? क्योंकि जमीन भी उसकी काजल की है ना, तो क्या होगा, पैरों में लग जाएंगे, बचने की कोशिश नहीं कर सकते, है ना। तो इसी तरह से ये जो माया है, इसके बहुत सारे हथियार हैं। वाणी क्या कहती है कि <clears throat> एहना आयुध अमृत रूप रस, छल बल वल अकल, अगिन कुटिलने कोमल, चंचल चतुर चपल। इस माया के विशेष हथियार कौन कौन से हैं? काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ईर्ष्या, द्वेष, ठीक है। ये कहाँ से शुरू होते हैं? शब्द, स्पर्श, रूप, रस और गंध, इनकी इच्छा से शुरू होते हैं। कैसे? कि आपने किसी चीज़ की इच्छा की तो वो हो गया काम, कामना मतलब इच्छा, ठीक है। अगर पूरी नहीं हुई तो क्या हुआ? क्रोध, है ना। अच्छा, पूरी हो गई तो आए, जो आपकी इच्छा पूरी करेगा उसके प्रति मोह होगा, है ना। अच्छा, अगर इच्छा पूरी हो रही है, आप जो चाहते हैं वो पूरा कर पाते हैं तो आपको होगा अहंकार, है ना। जो चीज़ मिलने लग जाए उसके प्रति होता है मोह, आसक्ति। तो इस तरह से शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध की इच्छा के चलते काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ईर्ष्या, द्वेष रूपी विकार, ये सब माया के हथियार हैं। अब माया के इतने सारे हथियारों में कोई ना कोई हथियार हमें लग ही जाता है। कोई काम के वशीभूत हैं, कोई क्रोध के वशीभूत हैं, कोई मोह के वशीभूत हैं, कोई अहंकार के वशीभूत हैं, और किसी के अंदर ये सारे भी हो सकते हैं। तो कहीं ना कहीं माया हमें ले चल रही है अपने आप में। तो ये चौपाई है कि तामे सब कोई रया उड़ जाए, हर कोई उलझ जाता है। आगे कहते हैं, कि आंटी आन के फांसी लगाई वे भी उल्टी दही उल्टाए। आंटी आन के फांसी लगाई का मतलब क्या है? एक तो फांसी का फंदा होता है, पता है ना, फंदा जो खींचता है तो बंध जाता है, ठीक है। अब उसमें भी गांठ लगी हुई है। बांधते किस तरह से, दो तरह से लोग बांधते हैं ना, एक तो खींचा खुल गया और एक गांठ लग गया, खींचने पर खुलेगा भी नहीं। तो माया का बंधन भी ऐसा है कि खींचने पर खुलता भी नहीं है और उलझता ही जाता है। और वो भी माया का बंधन कैसा है, एक झटके में मारने वाला नहीं है। ये तो <coughs> एक तो हो गया फांसी दे दी, एक झटके में एक मिनट के अंदर काम तमाम हो गया, लेकिन इसने तो लटका भी कैसे रखा है, वे भी उल्टी दही उल्टा है, उल्टा लटका रखा है कि मर भी नहीं रहे हैं और ढंग से मतलब छुटकारा भी नहीं पा रहे हैं। तो माया का बंधन कुछ ऐसा है, कहते हैं कि बंध पर बंध दिए विध विध के। अब इसमें अनेक प्रकार के बंधन दिए, जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि कोई किस बंधन में, कोई किसी बंधन में है। फिर उन्होंने एक और बात कही कि लोक लाज मर्यादा छोड़ी तब ज्ञान पदवी पाई, एक आग ज्यों छोटी बुझाई त्यों दूजी मोटी लगाई। किसी को ज्ञानी कहलाने का पद कब मिलता है? लोक लाज मर्यादा को छोड़ने के बाद। अर्थात यदि आपको ज्ञान पाना है तो लोक लाज मर्यादा को छोड़ना पड़ेगा। आज संयोग बस इधर चर्चा में आने से थोड़ी देर पहले मैं फ़ोन देख रहा था, तो वहाँ पर ना एक छोटा सा बच्चा है, बिहार का है, बहुत तेज़ दिमाग है उसका, आजकल बहुत प्रसिद्ध है। तो लगभग सात आठ साल का बच्चा होगा, उसका इंटरव्यू हो रहा था। ऐसे ही कोई छोटे मोटे जो यूट्यूबर होते हैं ना, यूट्यूब चैनल का कोई व्यक्ति था, वो इंटरव्यू ले रहा था। उसने कहा कि वो छोटा बच्चा सिखा रहा है कि अगर आपको ज्ञानी बनना है तो आ, मुझे जब सीखना है ना तो मैं हर तरह के लोक लाज को मैं छोड़ देता हूँ, शर्म छोड़ देता हूँ। और इसका कारण क्या है पता है? वो बच्चा कह रहा है, उसने कहा कि देखो ये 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 जो रिकॉर्डिंग हो रही है वो टीवी में जा रही है, अब आप मुझसे कुछ सवाल पूछेंगे, अगर मैंने मैं शर्मा गया होता तो क्या होता, मैं कुछ बोलता ही नहीं। लेकिन अगर मैं गलत जवाब दूंगा हिम्मत करके तो क्या होगा, आप मुझे सिखाएंगे तो मैं एक प्रश्न का उत्तर और जान जाऊंगा। इसका मतलब क्या है कि आपको अगर ज्ञान की प्राप्ति करनी है तो लोकलाज मर्यादा को छोड़नी पड़ेगी। और जो सन्यासी बनता है विशेष रूप से वो तो लोकलाज मर्यादा के बंधन से दूर हो जाता है। पता है सन्यास जब ग्रहण करते हैं तो एक नियम होता है उसमें कि यदि कोई व्यक्ति विवाहित है शादीशुदा है और संन्यास लेना चाहता है, तो संन्यास के वस्त्र धारण करने के बाद में उसे अपनी पत्नी से ही भिक्षा लेनी होती है और पत्नी के पांव छू करके माँ कह करके उसको बुलाना होता है कि आज से तुम मेरे लिए माता समान हो, मातृवत परदारेषु की तरह, ठीक है। तो आ, आ, अब क्योंकि वो सन्यासी है तो सन्यासी के लिए तो पर स्त्री और अपनी स्त्री कोई बात नहीं है, तो अपनी स्त्री को भी माँ कह करके संबोधित करना पड़ता है, अपने घर के लोगों से भिक्षा मांगनी पड़ती है। तो लोकलाज मर्यादा तो वैसे ही छूट गई है ना। तब उनको ज्ञानी कहलाने का पद मिला। अब आगे कहते हैं कि एक आग ज्यों छोटी बुझाई त्यों दूजी मोटी लगाई। आपने क्या किया कि एक छोटी आग को छोड़ दिया और बड़ी आग लगा ली। कबीर जी ने इसी चीज़ को थोड़ा उल्टे तरीके से कहा है, बात वही है लेकिन कहने का तरीका थोड़ा फर्क है। कबीर जी कहते हैं मोटी माया सब तजी झीनी तजी न जाए। मोटी माया तो हर कोई छोड़ लेता है लेकिन बारीक माया कोई छोड़ नहीं सकता है। श्री जी ने यहाँ थोड़ा अलग तरह से समझाया। पहले मैं इस वाणी की चौपाई के भाव को समझाता हूँ, फिर कबीर जी में आते हैं। तो एक आग ज्यों छोटी बुझाई त्यों दूजी मोटी लगा, इसका मतलब यह है कि छोटी आग का तात्पर्य पद, प्रतिष्ठा और पैसा, ये तीन माया है, है ना। लोकेशना, वित्तेषणा और दारेषणा, तीन प्रकार की इच्छाएं होती है। लोकेशना का मतलब संसार में पद पाने की इच्छा, ठीक है। दारेषणा मतलब सगे संबंधियों की इच्छा, और वित्तेषणा मतलब वित्त कहते हैं धन को, तो धन कमाने की इच्छा। तीन इच्छाएं हो गई। अब छोटी आग बुझाने का मतलब यह है कि जब व्यक्ति सन्यासी बन जाए अगर, तो पहले की हर चीज़ छूटेगी, है ना। मान लो कोई पचास हज़ार रुपये कमा रहा होगा, लाख रुपए कमा रहा होगा, उसको छोड़ दिया उसने। पाँच सात लोगों का परिवार होगा, उसको छोड़ दिया। लोग किसी पद के रूप से जानते होंगे <coughs> तो उस पद का पद को छोड़ दिया। लेकिन अब सन्यासी बनने के बाद उस पचास हजार लाख रुपए की नौकरी को छोड़ करके अब शिष्यों के द्वारा जो चढ़ावा आता है उस चढ़ावे का मोह हो गया। पांच सात लोगों के परिवार को छोड़ा और अब हजारों शिष्यों की मंडली से मोह हो गया। इसी तरह से जो जो भी छोटी माया छोड़ी उन सबसे बड़ी आग लगाते गए। पांच लोगों के परिवार को छोड़ करके पाँच हजार या पचास हजार लोगों के परिवार का मोह हो गया। पचास हजार की नौकरी छोड़ करके अब लाखों के चढ़ावे का मोह हो गया। और अब पद छोटा मोटा मिल रहा था, कौन से पद में होंगे, किसी न किसी पद में। अब उसको छोड़ करके आप सन्यासी बने तो आप अपने नाम के आगे पद क्या लगा रहे हैं कि मैं श्री श्री श्री।
श्री तीन, श्री पाँच, श्री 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 एक सौ आठ, एक हजार आठ, अनंत श्री विभूषित, इस तरह से अपने नाम के आगे पद लगाते जा रहे हैं। तो ये क्या हो गया, बड़ी आग है ना। तो एक आग ज्यों छोटी बुझाई त्यों दूजी मोटी लगाई, श्री जी ने कहा। अब कबीर जी इसको थोड़ा अलग तरह से समझा रहे हैं। बात वही है कि मोटी माया सब तजी झीनी तजी न जाए। इसका भाव क्या है कि मोटी माया मतलब दिखाई पड़ने वाली माया। परिवार को माया सब समझते हैं तो घर परिवार को छोड़ दिया। जॉब कर रहे हैं, कमा रहे हैं, तो लोग सोचते हैं कि ये तो माया हो गया, धन कमाना, उसको छोड़ दिया, ठीक है। इसको छोड़ करके अब कोई सन्यास को माया नहीं समझता है ना, लेकिन सन्यासी में होने के बावजूद भी जैसा कि वाणी में कहा उस तरह से माया को पकड़ लिया तो क्या हो गया कि मोटी माया सब तजी झीनी तजी न जाए। तो इस तरह से श्री जी ने कहा कि एक आग ज्यों छोटी बुझाई त्यों दूजी मोटी लगाई। अब आगे क्या कहते हैं कि एक डारी त्यों दूजी भी डारो, जलाए देव चतुराई। अब जैसे आपने उस माया को छोड़ दिया है वैसे ही इस माया को भी छोड़िए, और जो बुद्धि की चतुराई है उस चतुराई को आप एक तरफ रख दीजिए, उसको समझ लीजिए कि जला दीजिए। और आगे कहते हैं कि महामती कहे सावचेत होइयो, मिलिया है अंकुर आई, झूठी छूटे साची पाइए, Satguru लीजे रिजाई। महामती जी कह रहे हैं कि ये जो ज्ञान मिला है, ये जो अवसर मिला है, वो ऐसे ही नहीं मिला है, ये तो अंकुर की वजह से, मूल संबंध की वजह से मिला है। अब आपको क्या करना है, इस झूठे झूठी जो प्रतिष्ठा है उस प्रतिष्ठा को छोड़ दीजिए, झूठे मोह को छोड़ दीजिए और सत्य को पकड़ लीजिए। और किसको रिझाइए? Satguru को, क्योंकि Satguru के रूप में कौन आया है? Satguru मेरा श्याम जी। तो साक्षात अक्षरातीत ही Satguru के रूप में आए हैं, तो उनको रिझाइए। इस तरह से किरंतन ग्रंथ, किरंतन का वो प्रकरण अवतरित हो गया। अब क्या हो गया, अगले दिन आए, सुबह पढ़ा चिंतामणि जी ने, पढ़ने के बाद में उनको अब पहचान हो गई कि ये तो किसके लिए कहा जा रहा है, मेरे लिए, क्योंकि ये सारी चीज़ें मेरे अंदर है, हमारे अंदर भी है, लेकिन हमें तो पहचान नहीं हुई। अब चिंतामणि जी क्या कह रहे हैं कि अब मारो काले कुत्ते को लाठी सिर ऊपर। काला कुत्ता यहाँ अहंकार को कहा गया है, अज्ञानता और अहंकार का प्रतीक है। श्री जी को कह रहे हैं कि आप अपने ज्ञान रूपी लाठी से मेरे अज्ञानता और अहंकार रूपी काले कुत्ते को मारिए। और अब अपने सेवकों के आगे खुले रूप में कह देते हैं कि मेरे जो जितने भी सेवक हैं, मेरे जितने भी शिष्य हैं, आपको मैं स्पष्ट रूप से कहता हूँ कि सेवकों आगे तब कया मैं खाली कछु ना खबर।
कि मैं तो खाली था, मेरे अंदर कुछ भी नहीं था, मुझे कुछ पता ही नहीं था। जब इस तरह से स्वीकार किया तो क्या कह रहे हैं कि तब श्री जी ने सराहिया शाबाश चिंतामणि की, शाबाश चिंतामणि। ये शब्द हर कोई नहीं कह सकता है कि अपने हजारों शिष्यों के सामने कहे कि मुझे तो कुछ नहीं पता, और ये मुझे कुछ नहीं पता ये कहना ही कुछ पता होने का संकेत है। अन्यथा उपनिषद तो कहते हैं कि जो ये कहता है कि मैं ब्रह्म को जानता हूँ, समझो कि उसे कुछ पता ही नहीं है। और जो ये कहता है कि मैं ब्रह्म को नहीं जानता हूँ, उसे सब कुछ पता है, इसलिए क्योंकि ब्रह्म को इस तरह से जाना ही नहीं जा सकता है, उसे कम से कम इतना तो पता है, उपनिषदों का कथन है। तो श्री जी ने कहा कि पाई ते निस्बत ए सुकन मोमिन, ये शब्द तो ब्रह्म सृष्टि ही कह सकती है। अब कह रहे हैं कह्या श्री तारतम इनको सब सेवकों समेत परहेज कराया चार बात का, ए कबूल कर दिल लेत। उन्होंने अब चिंतामणि जी सहित सभी शिष्यों को, जितने शिष्य उनसे तारतम ग्रहण करना चाहते थे, सबको तारतम ग्रहण कराया। चार चीज़ों का उन्होंने परहेज कराया। परहेज करना मतलब मना करना कि अगर आपको सुंदर साथ बनना है, ब्रह्म सृष्टियों की रहनी अपनानी है, तो ये ये चीज़ें आपको नहीं करनी है। अब कल की चर्चा में हम सुनेंगे कि वे चार बातें कौन कौन सी है, उन चार चीज़ों का परहेज करना क्यों आवश्यक है, क्या हम तारतम लेने के बावजूद उन चीज़ों का परहेज कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं, और अगर नहीं कर पा रहे हैं तो फिर क्या हम सुंदर साथ कहलाने लायक हैं कि नहीं हैं। इन सभी विषयों पर चर्चा होगी कल। अब समय पूरा होता है, चौपाई दोहराइए। कहया श्री तारतम इनको सब सेवकों समेत, परहेज कराया चार बात का, ए कबूल कर दिल लेत, ए कबूल कर दिल लेत। बोले श्री प्राणनाथ प्यारे की, बोले श्री Satguru महाराज की।